स्टार्ट रिकॉर्डिंग कर देता हूँ। तो अभी ये वैसे ही जैसे कि हमने पहले किया था, ऑफलाइन सेशन स्टार्ट हो जाएगा, ऑफलाइन रिकॉर्डिंग होती रहेगी और गूगल मीट हमने शुरू कर दिया है। और यहाँ पे मैं अपनी स्क्रीन शेयर कर देता हूँ, इंटायर स्क्रीन। अच्छा, अभी मेरी ये गूगल मीट की स्क्रीन आपको नज़र आ रही होगी। जी, please join my Google buff। अच्छा जी, तो यहाँ पे अभी तो ये YouTube live streaming तो मैंने खुद ही बंद कर दी है, जो कि यहाँ पे स्पीड का इश्यू आ रहा था। स्पीड वैसे मैं अभी चेक कर भी लेता हूँ अभी कैसी आ रही है स्पीड। स्पीड टेस्ट पे चेक करता हूँ तो अभी पता लग रहा है कि स्पीड का इश्यू है। जी, अभी आपको स्क्रीन नज़र आ रही होगी, क्योंकि पहले मैंने अपने जो ऑडियो चैट चल रही है उसके ऊपर क्लिक किया हुआ था, तो ये आपको नज़र नहीं आ रही होगी, तो अभी आपको नज़र आनी चाहिए। जी, इसमें स्पीड ठीक है, यहाँ पे अभी ये सही स्पीड ज़ाहिर कर रहा है कि डाउनलोड स्पीड तकरीबन 8 MB और अपलोड स्पीड आमतौर पे थोड़ी होती है, तो ये ठीक बज़ाहिर लग रहा है, इस तरह ज़्यादा बेहतर लग रहा है।
अच्छा, ये मुझे फिर इसको शेयर करूं या ना करूं। चले मैं इसको अपने फेसबुक पेज के ऊपर भी अपने प्रोफाइल के ऊपर शेयर करता हूं कि YouTube live जो है किसी वजह से उस पर सेशन सही नहीं चल रहा था। अभी मैंने गूगल मीट का सेशन स्टार्ट किया है और स्पीड भी ठीक चल रही है बज़ाहिर, तो इसे मैं फिर ऑफ़ कर दूंगा क्योंकि ये इसमें शुरू में तो उसने कहा है कि स्ट्रीम is healthy, फिर वार्निंग दी इसने, फिर एरर शो किए। बहरहाल जी, बहरहाल अच्छा तजर्बा नहीं रहा, हालांकि मैंने चंद दिन पहले टेस्टिंग की थी। चले मैं इसके डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूं या तो प्लीज़ ज्वाइन my link, और यहाँ पे लिंक भी मेंशन कर देता हूँ मैं, क्योंकि पहले मैंने फेसबुक और व्हाट्सएप पर यूट्यूब का लिंक शेयर किया था जो कि अभी नहीं चल रहा है, तो इस वजह से इसके डिस्क्रिप्शन में मैं शेयर कर देता हूँ। So please join my Google Meet link। सही होगा जी, ये Google Meet link हमारा यही है और इसको मैंने सेव कर दिया। अभी मैं इसको अगर बंद भी कर दूं तो ठीक है।
लाइव स्ट्रीम मैं एंड कर रहा हूँ। और यहाँ पे फेसबुक पे मैं अभी लिंक शेयर करता हूँ। अच्छा, दो कमेंट्स भी हैं, not working link vegetable live stream, so please join my Google Meet link. Post को मैं एडिट भी कर देता हूँ। सही हो गया। यहाँ पे इस पोस्ट को बल्कि मैं ओपन ही इसको रखूँ और क्योंकि इस पर कोई कमेंट आया तो फिर जवाब देना होगा। अच्छा, इसको मैं व्हाट्सएप पे भी शेयर करता हूँ। कल हालांकि हमारा सेशन जो था वो थोड़ा सा मुश्किल था कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों थे, तो उसमें थोड़ी मुश्किल हो रही थी, लेकिन वो हमारा ज़्यादा अच्छा चला। उसमें गूगल मीट भी सही चला और हमने रिकॉर्डिंग भी की। तो अभी मैं इसको व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगा देता हूँ। अच्छा जी, चलो इसको मैं बंद कर देता हूँ। सही है।
तो आज तो फिर इतना सेशन अच्छा स्टार्ट ही नहीं हुआ। तो बहरहाल हमने इसको जारी रखना है। और जैसे कि मैं बता रहा था कि मैं कोशिश करूँगा कि यहाँ पे ये HTML tutorial जो है इसको कवर करूँगा।
ਤੇਜੋ ਕੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ?
अगर तो कोई ऑनलाइन हुआ तो फिर हम उस सेशन को शुरू कर देंगे।
ਹਾਂ, ਉਹ ਲਾਕ ਠੀਕ ਹੈ, ਅੰਦਰੋਂ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਲਿਫਟ ਨਿਕਲਣਾ ਨਾ।
इसको मैं बंद कर देता हूँ।
ਹਾਂ, ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਣਾ, ਅਗਲੇ
तो अभी हम शुरू करते हैं,
ਤੇ ਲਾਈਟਾਂ ਲਾਈਟਾਂ ਚਲਾਣੀਆਂ, ਲਾਈਟਾਂ ਤੇਜ਼ ਕਰਨੀਆਂ ਬੰਦ।
इसको गो थ्रू करते हैं जी। जैसे कि मैंने बताया है कि HTML के साथ हम वेब पेज का स्ट्रक्चर खड़ा करते हैं, उसका यानी कि ढांचा जिस तरह बनाते हैं। तो इसमें टैग्स होते हैं। HTML is a standard markup language for the web pages। इस पे हम वेब पेजेस बना सकते हैं, वेब पेजेस को आपस में लिंक कर सकते हैं, तो वो पूरी एक वेबसाइट बन सकती है। तो इस ट्यूटोरियल में यहाँ पे इस तरह के इन्होंने एग्जांपल्स दिखाई हुई हैं। इसको ये कि पहले आप जो भी पेज है उसको पूरा एक दफ़ा पढ़ लें, समझ आपको आए या ना आए, ठीक है। और फिर उसके बाद ये जो एग्जांपल्स हैं इस तरह की, उसको खोलें और वन बाय वन इनको चीज़ें चेंज करें। यहाँ पे जैसे ये मैं भी चेंज कर रहा हूँ, मेरा कीबोर्ड रुक गया है जी। तो यहाँ पे जैसे ये मैं चेंज कर रहा हूँ, इस तरह आप टेक्स्ट वगैरह कुछ ना कुछ चेंज करें और यहाँ पे देखें तो इसमें देखें कि हमें ये दो चीज़ें तो तब्दीली ही नज़र आ गई है, लेकिन ये हमने जो टाइटल तब्दील किया है तो वो हमें तब्दीली यहाँ पे किसी जगह भी नज़र नहीं आ रही। ये आप इसको राइट लेफ़्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, इसका व्यू बाज़ का ये चेंज भी हो जाता है, व्यू राइट साइड पे व्यू आ रहा है और ये लेफ़्ट साइड पे कोड है। तो इसको आप अब ये साइड बाई साइड व्यू है, इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये गालिबन इस व्यू में होता है, लेकिन मुझे ये व्यू अच्छा नहीं लगता है, इस वजह से मैं इसको साइड बाई साइड कर देता हूँ। और इसमें एक ये ब्लैक वाली थीम भी है, आप अगर करना चाहें तो ये मेन इनकी चीज़ें हैं। और ये कोड अगर आप सेव कर रहे हैं सेव आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं और वापस आप होम पेज पे जा सकते हैं। तो इस एग्जांपल को पढ़ने के बाद आप यहाँ पे आमतौर पे यहाँ पे इसमें डिस्क्रिप्शन फिर लिखी होती है, तो आप उस डिस्क्रिप्शन को दोबारा से देखें। तो हम ये है कि यहाँ से अब बाकायदा शुरू करते हैं। तो इसमें मैं सिर्फ गो थ्रू करूँगा, जो मुझे कोई चीज़ ज़्यादा अहम लगेगी सिर्फ वो बताऊँगा और बाकी चीज़ें मैं स्किप करता जाऊँगा। लेकिन यह है कि आप कोशिश करें कि आप इसको एक दफ़ा पूरा पढ़ें, क्योंकि पहले मेरा इरादा था कि मैं इस तरह इसको एज अ कोर्स के तौर पे ना लेके चलूँ, सिर्फ जो इश्यूज़ आते हैं उस पे बात करूँ। जैसे कि हमने पिछले जो सेशंस कुछ रिकॉर्ड किए हैं तो उसमें हमने यही किया है कि जो स्टूडेंट्स ये कोर्स करना चाहते हैं वो रीडिंग करें और प्रॉब्लम्स लेके आएँ। तो इस वजह से आपने फिर भी इसको पूरा पढ़ना है और हमारी पहली तरजीह यही होगी कि अगर कोई ऑनलाइन स्टूडेंट है तो उसके कोई प्रॉब्लम्स हैं तो उसको हम फिक्स करें। तो अगर वो स्टूडेंट कोई नहीं है तो हम ये कोशिश, अगर स्टूडेंट नहीं है तो फिर हम चलिए कोर्स को इस तरह जिस तरह मैं बता रहा हूँ कि इसको गो थ्रू करते रहेंगे। और अगर स्टूडेंट है और प्रॉब्लम्स नहीं है तो फिर यह है कि हम ख़ुद प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। तो उसका मकसद यही होता है कि आप लोगों का सीखना। तो प्रॉब्लम्स आप फिक्स जब करते हैं तो फिर आपकी लर्निंग तभी होती है। जी राजवली साहब, आपको आवाज़ आ रही है अभी?
जी सर, शहजाद साहब आ रही है, thank you.
अच्छा, हम ये सेशन कर रहे हैं, इसमें हमारे सामने दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि अगर कोई ऑनलाइन है तो हम जो भी कोई आपको प्रॉब्लम्स आते हैं Web Development सीखने के लिए शुरू करते हैं, आप किधर ना किधर स्टक हो जाता है बंदा, तो उसको हमने हल करना है।
जी सर।
तो अगर तो कोई प्रॉब्लम्स नहीं आते हैं तो फिर हम खुद प्रॉब्लम्स देते हैं स्टूडेंट्स को कि आप इस चीज़ पे काम करें, ये देखें या इसके बारे में बताएं।
सही।
तो अगर कोई भी स्टूडेंट ऑनलाइन नहीं होगा तो फिर हम ये करेंगे कि इसको गो थ्रू करेंगे जो कोर्स वर्क है ना। तो इसमें एक अगर आपने शुरू करना है तो आप ये कर सकते हैं कि ये एक वेबसाइट है w3schools.com।
अच्छा जी।
इसको मैं कमेंट में लिख भी देता हूँ। ये गूगल मीट के जो कमेंट है सेक्शन है, यहाँ पे आपको लिंक इसका नज़र भी आ जाएगा। तो इसमें यह है कि काफ़ी सारी चीज़ें हैं इसमें, बेसिक लेवल के ये कोर्सेज़ हैं।
सही।
लेकिन यह है कि इनका कंटेंट जो है, कोर्स का मवाद जो है, मटेरियल अच्छा है, कंसाइज लिखा हुआ है, मुख्तसर, बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्शन लिख के ना बंदे को डराते नहीं हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि आप बहुत ज़्यादा बड़े बड़े पैराग्राफ्स देखते हैं तो छोड़ देते हैं चीज़ों को, तो इनकी ये बात अच्छी है। तो हमारा इसमें कोशिश ये है कि जो Web Development में सबसे पहले हम HTML को सीखें।
सही। ठीक ठीक।
और यही देखें ऊपर अभी मैंने इसके HTML के कोर्स को स्टार्ट किया है, तो यहाँ पे हमारे पास ऊपर CSS के भी लिंक्स आ रहे हैं। हमने ये कोर्सेज भी आहिस्ता आहिस्ता फिर करने हैं, लेकिन पहले ये HTML के कोर्स को गो थ्रू करना है, तो फिर CSS को करना है।
अच्छा।
HTML आप समझें कि पेज का स्ट्रक्चर हम बनाते हैं HTML के साथ, बिल्डिंग ब्लॉक, और फिर आप CSS को इस्तेमाल करके इसके अंदर रंग भरते हैं।
ठीक ठीक।
जैसे हम कंस्ट्रक्शन का काम भी करते हैं तो फिर आखिर में पेंट का काम उसका होता है।
जी
स्क्रीन आपको नज़र आ रही है क्लियर?
जी जी।
तो जावास्क्रिप्ट से ये है कि आपकी जो क्लाइंट साइड यानी आपका जो कंप्यूटर है, ब्राउज़र है, वहाँ पे इसको इंटरैक्टिव आप कर सकते हैं। और फिर चौथी चीज़ आपकी आ जाती है PHP। हम यहाँ पे PHP करेंगे, वैसे आप कोई भी सर्वर लैंग्वेज कर सकते हैं। PHP का काम क्या होता है कि ये सर्वर पे एग्जीक्यूट होती है। कुछ चीज़ें हमें सर्वर पे करनी होती हैं, जैसे कि डेटाबेस में कुछ रिकॉर्ड सेव करना है या फिर रीड करना है।
सही।
तो मैं भी आपके लाइव होने से पहले यही बात डिस्कस कर रहा था कि हमारा यहाँ पे जो सेशन है इसमें कोशिश ये होती है कि जो भी सेशन को शुरू करना चाहे उसने ज़्यादा से ज़्यादा रीडिंग करनी है, यानी आपकी अपनी हिम्मत तक है। आप इसको चंद महीनों में भी कर सकते हैं और चंद साल भी आप लगा सकते हैं इसमें Web Development सीखने में।
हम्म। Web development.
जी, अगर आपका इसमें इंटरेस्ट है तो फिर आप ये शुरू कर सकते हैं, वरना ये है कि फिर ये सेशन आपके लिए काम का नहीं है, क्योंकि इसमें हम मेन यही चीज़ डिस्कस करेंगे। तो कोई आपके पास है सवाल? अगर इसके अलावा भी है तो आप अभी पूछ सकते हैं।
नहीं, अभी तो मैं फिर आपने जैसे बताया ना कि ये मेरे उसका नहीं है, तो मैं पहले आपसे मिलना चाहता हूँ उधर ही आपके पास आके उससे रेलेवेंट रेलेवेंट जो चीज़ें हैं पहले वो बेसिक चीज़ें पिक करनी है, फिर जो है ये फीजिबल सही होगा।
अच्छा, आप ऐसे हैं कि जी सही है। नहीं, अगर आपने Web Development करनी है तो फिर तो हम आपको बिल्कुल ज़ीरो से मतलब लेके चल सकते हैं ना।
अच्छा।
जी, अगर आपने करनी है तो फिर मैं आपको गाइड कर सकता हूँ आप कहाँ से शुरू करें। आप
एक दफ़ा मिल ले सर, आमिर साहब, एक दफ़ा मिल लूँ ना तो बाकी फिर मैं जो है।
जी, आप ऐसे है कि जुम्मे वाले दिन हम ये सेशन करते हैं उधर ऑफलाइन सेशन करते हैं। यही जो सेशन अभी ऑनलाइन कर रहे हैं ना, इसका मकसद तो सिर्फ ऑनलाइन करना है।
जी जी।
तो जुम्मे वाले दिन हम वहाँ पे 3 से 6 अपने ऑफिस में ऑफलाइन सेशन करते हैं।
हाँ।
तो आप 3 से 6 अगर चक्कर लगा सकते हैं जुम्मे वाले दिन जी ब्लॉक में,
अच्छा।
जिलानी मस्जिद है इस गली में,
जी जी।
इधर आप चक्कर लगा लें। ऑफिस, मेरा फ़ोन नंबर आप
मेरे पास है।
जी आपके पास होगा, कॉल कर लें आने से पहले। 3 से 6।
ठीक। ठीक है सर, मैं और मेरा बेटा भी है, हम दोनों आ जाएंगे, वो मुझसे ज़्यादा तेज़ है। तो इसलिए मैंने पहले पूछा भी था कि भाई हम रिटायर्ड बंदों के लिए ही कारामद है।
ठीक है, बहुत
वही आपकी बात के जिसमें जितनी हिम्मत है कर लेते हैं।
जी बिल्कुल, इसमें हिम्मत करने वाली बात है। कुछ लोग, मैं बताऊं कि 40 साल से ऊपर हो जाते हैं तब वो शुरू करते हैं ये सीखना, लेकिन यह है कि फिर जब इंसान कोशिश करता रहता है तो वो सीख ही जाता है चीज़ें।
हम्म। सही सही।
तो शुरुआत कहीं जी ठीक है, आप जी जुम्मे वाले दिन आप आ जाएं ऑफिस में ही, तो इंशाअल्लाह ताला मीटिंग कर लेंगे।
चलो ठीक है, इंशाल्लाह फिर मैं आपसे मिलूंगा। ठीक है जी। Thank you very much sir, thank you.
ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।
हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़। अच्छा, तो यहाँ पे हम अभी इसको पेज को गो थ्रू करेंगे और इसमें फिर यह है कि हम एक दफ़ा ये सेटअप देख लेते हैं। जैसे कि मैंने अभी आपको एक एग्जांपल भी बताई है, इसमें मैं बता रहा था कि एक चीज़ नहीं ये यहाँ पे हम चेंज कर रहे थे, तो इसके हम हल देखेंगे कि इसका हम कैसे फिर चीज़ें हल करते हैं। यहाँ पे हम चेंज कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें रन करते हैं तो दाएं तरफ ये बॉक्स जो है यहाँ पे नज़र आती है चेंज, लेकिन ये टाइटल में हमने चेंज किया है तो हमें कुछ यहाँ पे फ़र्क नज़र नहीं आया। तो अभी इससे कतई नज़र कि ये क्या लिखा हुआ है, क्योंकि ये बिल्कुल हमारी पहली हम एग्जांपल देख रहे हैं, तो इससे हमारा मकसद ये नहीं है कि हमें ये पता हो कि ये क्या चीज़ है, ये क्या टैग है या क्या लिखा हुआ है। तो अभी हमारा मकसद सिर्फ ये है कि अपने आप को एग्जांपल्स के साथ आप करते हैं ना चीज़, डेमोन्स्ट्रेशन होती है, तो उसमें आपको थोड़ा सा चीज़ें फिर समझने में मदद मिलती है कि जैसे अब यहाँ पे हमने चेंज किया है तो यहाँ पे ये नज़र आया हमें, और फिर हमें ये भी सोचने का मौका मिलता है कि ये इसका मतलब है कि जो लिखा हुआ है ये शुरू में भी इसके और आखिर में भी इसका कुछ मकसद है, कुछ मतलब है। वो हम आगे जाके पढ़ेंगे चीज़ें, लेकिन यहाँ पे इसका डेमोन्स्ट्रेशन का मकसद यही है कि आपको चीज़ें चलती हुई नज़र आती हैं तो फिर आपको आपके लिए आसान होता है इसको जारी रखना। तो अगर आपको ये एग्जाम्पल्स के बगैर ये सिर्फ पढ़ाते जाएँ पढ़ाते जाएँ, ऐसे होता है ऐसे होता है ऐसे होता है, तो आपको इतना फ़ायदा नहीं होगा। अच्छा, इस पे हम पेजेस बनाते हैं, बिल्डिंग ब्लॉक या स्ट्रक्चर होता है, इसमें एलिमेंट्स होते हैं और वही हमारे जो टैग्स होते हैं वो ब्राउज़र को हमारी बताते हैं। इसकी अच्छी बात यह है, HTML, CSS, JavaScript की अच्छी बात यह है कि इसके लिए आपको कोई स्पेशल सॉफ्टवेयर नहीं चाहिए, आपका ब्राउज़र ही आपका मेन सॉफ्टवेयर है जो इनको एग्जीक्यूट करता है, रेंडर करता है। तो जी। तो ब्राउज़र ही इन चीज़ों को रेंडर करता है, आपको सिर्फ ब्राउज़र चाहिए। और जो हमारे पास जो मेजर प्लेटफॉर्म हैं, विंडोज़, मैक, लिनक्स या ऑपरेटिंग सिस्टम, इनमें आपके पास ब्राउज़र पहले से ही होता है। और यही ब्राउज़र आपके पास मोबाइल डिवाइसेस, टैबलेट्स, इन पर भी होता है। तो इसका मतलब है कि अगर आपका कोई पेज बना हुआ है, उसको आपने सिर्फ देखना है, तो ये आपको कोई और स्पेशल सॉफ्टवेयर करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप ब्राउज़र खोलें और उसमें पेज को ओपन कर लें। हाँ, अलबत्ता जब उसमें HTML page बनाने की बात आती है तो फिर आपके पास टेक्स्ट एडिटर होना चाहिए या IDE आप इंस्टॉल कर सकते हैं फुल फ्लेज, उसमें आप डेवलपमेंट कर सकते हैं। तो कोड एडिटर भी मिलते हैं। तो एडिटर में जैसे ये भी आपके जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं मेन, सब में मौजूद होते हैं, विंडोज़ में, मैक, लिनक्स, सब जगह पे आप टेक्स्ट लिखने के लिए आपको कोई ना कोई टूल मिलता है। तो उसमें आप कोड लिखते हैं और उसको फिर जैसे कि अब ये मैं जैसे एग्जांपल्स कर रहा था तो इसमें ये चीज़ चेंज नहीं हो रही, तो इसको भी हम क्या करते हैं कि मैं इसको कॉपी करता हूँ और अपने पास यहाँ पे एक फ़ाइल बनाता हूँ। मेरे पास जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये लिनक्स है और आपके पास हो सकता है विंडोज़ हो। test.htm और आखिर में L भी लिख सकते हैं या छोड़ भी सकते हैं। और अभी इसमें मैं ये इसका बाय डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट एडिटर है, इसमें खोलता हूँ। या आप ये कर सकते हैं कि इस पर राइट क्लिक करें और आपका अपना जो भी टूल है टेक्स्ट एडिटर का उसको आप ओपन विद में जाके इसको ओपन कर सकते हैं। क्योंकि HTML extension होगी तो बाय डिफ़ॉल्ट वो आपकी ब्राउज़र में खुलती है डबल क्लिक करने से, विंडोज़ में ऐसे ही होता है। तो यहाँ पे अब देखें, ये मैं यही चीज़ वहाँ पे जो चेंज की थी लाइव जो एग्जांपल थी, यहाँ पे अब मैंने तब्दील किया है और अब मैं इसका रिज़ल्ट देखता हूँ। तो अभी देखें इसको जब मैंने कोड लिखा है तो अब ये खुद ही ऑप्शन दे रहा है कि ब्राउज़र में ये खोलने की। पहले हालांकि इसने टेक्स्ट एडिटर में ही खोला था क्योंकि उस वक्त फ़ाइल एम्प्टी थी। तो अभी ऑपरेटिंग सिस्टम को भी, लिनक्स को पता लग रहा है कि ये ब्राउज़र में खुलनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्रोमियम ब्राउज़र में काम कर रहा हूँ तो ये यहाँ पे अभी खुल जाएगी।
अच्छा, जो मैं आपसे कह रहा था कि जो चेंज वहाँ पे हमें नज़र नहीं आई थी वो ये वाली थी, यहाँ पे हमने 2 लिखा था। तो अब इस इधर देखें तो ये आपको पेज के ऊपर जो बार सी एक छोटी सी नज़र आ रही है, तो यहाँ पे ये लिखा हुआ नज़र आता है। तो इसलिए मैं कह रहा था कि कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे जो एग्जांपल्स हम करते हैं वो आपको यहाँ पे नज़र आती हैं, कुछ चीज़ें नज़र नहीं आती। तो ज़्यादा अच्छा तो ये है कि आप जितनी एग्जांपल्स पे काम करें उसको आप एक दफ़ा इस तरह पेज बना के, अब देखें ये आपके लोकल कंप्यूटर का एड्रेस बता रहा है कि जैसे मेरे पास ये एड्रेस है, आपके पास कुछ और आ रहा होगा। तो तकरीबन आप फिर इनको फ़ाइल बना के भी अपने पास कंप्यूटर पे चेक करें, और बेशक आप नाम उसके रैंडम डेट लिख के आगे लिख दें, या जैसे आपकी मर्ज़ी है, या P1 P2 P3 जो भी आपकी मर्ज़ी है, पेज का नाम आप जो रखना चाहते हैं रखें। तो इस तरह आपके ये पास ये है कि फ़ाइल्स भी बनी होंगी, तो इसमें हम ये आगे इन फ्यूचर हम आगे मुस्तकबिल में ये कर सकते हैं कि फिर हम इन फ़ाइल्स को अपलोड करें किसी सर्वर के ऊपर। तो अभी तो ये देखें ये एड्रेस जो बन रहा है ये लोकल कंप्यूटर का है, ये मैं अपने किसी दोस्त को दिखाना चाहूँ तो उसको मैं ये एड्रेस भेजूँ तो वो फ़ायदा नहीं होगा, ये चलेंगे नहीं वहाँ पे, क्योंकि उसके लोकल कंप्यूटर पे ये फ़ाइल नहीं है। या तो ये मैं उसको फ़ाइल भेजूँ। तो इसमें फिर ज़्यादा अच्छा तरीका ये है कि आप ऑनलाइन चीज़ें मूव कर दें, भेजें, अपलोड कर दें। तो उसमें हम देखेंगे, वैसे तो आपको डोमेन और होस्टिंग ख़रीदनी पड़ती है, पेड सर्विसेज होती हैं, तो कुछ इसमें FREE सर्विसेज भी मिलती हैं, सब डोमेन आपको मिल जाते हैं FREE, या ये होस्टिंग के लिए भी आपको FREE चीज़ें मिल जाती हैं, तो वो हम इंशाअल्लाह ताला वो भी देखेंगे। बहरहाल ये सेशन हमने शुरू किया था यूट्यूब की लाइव स्ट्रीमिंग से, लेकिन उसमें कुछ मसले आ रहे थे जिस वजह से फिर हमने ये सेशन रोक दिया वहाँ पे। और अभी हम इसको गूगल मीट के अंदर कर रहे हैं, स्क्रीन शेयरिंग मैं कर रहा हूँ। अगर कोई भी ज्वाइन करेगा हमें गूगल मीट में तो उसको मेरी जो स्क्रीन है वो नज़र आएगी और साथ में मेरी ये वीडियो विंडो भी नज़र आएगी। और दूसरा काम मैं ये कर रहा हूँ कि इसी जो स्क्रीन है इसको रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ। ये अलग से एक सॉफ्टवेयर है OBS के नाम से, और ये रिकॉर्डिंग अभी ये कर रहा है। ये अभी रिकॉर्डिंग लोकली मेरे कंप्यूटर पे सेव हो रही है, बल्कि इसको मैं अभी देखता भी हूँ कि कितना उसका साइज़ बन गया है। जी यहाँ पे ये फ़ाइल बन रही है ये है, और इसमें नहीं, ये तो पुराने वाली है जो कल हमने रिकॉर्डिंग की थी। ये मैं अपलोड कर चुका हूँ, इसकी थोड़ी सी एडिटिंग करनी है, फिर इसको मैं लाइव कर दूँगा यूट्यूब के ऊपर। कल हमारा सेशन था ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी, इसमें थोड़ी सी हमें मुश्किलात हुई थी, तो फिर मैंने सोचा था कि ऑफलाइन अलग से करना चाहिए जुम्मे के जुम्मे 3 से 6, और ऑनलाइन जो है वो सैटरडे को यही 3 से 6 टाइम। तो ये भी फाइल बन रही है, मुझे इसका देखिए साइज़ भी बदलता जा रहा है, तकरीबन आधा GB हो गया है। चलें तो वापस हम आते हैं इसकी तरफ कि ब्राउज़र हमारा ये कंटेंट को डिस्प्ले करता है। जैसे हमारे एलिमेंट्स हैं यहाँ पे या टैग्स हैं हेडिंग डिस्प्ले करने के लिए और पैराग्राफ के लिए। तो ये यहाँ पे एग्जांपल में भी इन्होंने यही किया है। H1 जो है ये एक टैग है, इसके ये ब्रैकेट साथ लगती हैं, ये आपका स्टार्टिंग टैग हो जाता है और इसी को अंदर आप कंटेंट लिखते हैं, जैसे कि ये कंटेंट है, और फिर क्लोज़ करने के लिए इसी तरह ब्रैकेट्स आप लिखते हैं और यही टैग आप लिखते हैं, लेकिन आखिर वाली में स्लैश डाल देते हैं, यानी कि ये क्लोजिंग टैग है। तो ये यहाँ पे जो 1 है इसका मतलब ये है कि ये हेडिंग लेवल 1 है, यानी सबसे बड़ी जो हेडिंग पेज पे होगी वो यही होगी। फिर इसी तरह H2, H3 और सो ऑन, इस तरह की और हेडिंग्स हैं। इसी तरह ये P जो है ये इसकी शॉर्ट लिखा हुआ है पैराग्राफ के लिए, और स्ट्रक्चर देखें ये सेम है कि ये ब्रैकेट्स हैं और इसके अंदर टैग का नाम और क्लोजिंग में भी यही सेम नाम होगा, लेकिन फ़र्क ये होगा उससे पहले स्लैश लगा देंगे, और इसके दरमियान जो चीज़ है ये इस टैग का कंटेंट है। तो एक दफ़ा जैसे कि मैंने आपसे कहा ये एग्जांपल आप ओपन करके इसको थोड़ा सा एक्सप्लोर करें। फिर यह कि आप यहाँ पे एक्सप्लेन जो इन्होंने किया है ये डिस्क्रिप्शन पढ़ें एक दफ़ा आपने, मैंने जैसे पहले भी कहा है कि एक दफ़ा पूरे पेज को एक दफ़ा आप पढ़ें, फिर दोबारा एग्जांपल्स चलाएं, फिर दोबारा डिस्क्रिप्शन जो साथ साथ लिखी हुई है ये पढ़ें, तो फिर आपको चीज़ें और बेहतर समझ आएंगी। जैसे कि अभी ये हमारा HTML5 चल रही है, तो इसमें स्टार्ट करने का यही तरीका है। ये ब्रैकेट्स आती हैं इसी तरह टैग की, और यहाँ पे ये साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन आता है, डॉक टाइप होती है, और आगे हम स्पेस देके HTML लिखते हैं। ये इसका सिंटैक्स यही है, इसको हम तब्दील नहीं कर सकते। हाँ, अगर आपने पुराने जो HTML5 से पहले जो वर्जन्स हैं उनके यहाँ पे लिखने का तरीकाकार थोड़ा सा और था, बल्कि वो थोड़ा सा मुश्किल था। तो HTML5 में इन्होंने इसको सिंप्लीफाई कर दिया, सिर्फ ऐसे लिखना होता है। वरना आप पुराने डॉक्यूमेंट्स पेजेस देखें तो उनमें यहाँ पे ये डॉक टाइप लंबी चौड़ी सी लिंक्स इसमें आते थे।
तो डॉक टाइप में हमने बताया है कि ये HTML है, फिर ये HTML का टैग स्टार्ट किया है। टैब, ये टैग्स जो हैं इसमें आप चीज़ एक नोट करें कि इसमें नेस्टिंग है। नेस्टिंग ये कि ये अब ये टैग स्टार्ट हुआ है HTML का और इसकी क्लोजिंग यहाँ पे आ रही है और ये इसका कंटेंट बन रहा है HTML के टैग का। उसका कंटेंट देखिए, मैंने जिस तरह ये पहली वाली हेड वाली एग्जांपल में H1 और P में भी बताया कि जो ये इनके स्टार्ट टैग और क्लोज टैग के दरमियान चीज़ है वो उसका कंटेंट है। तो ये इसके कंटेंट के अंदर और टैग्स भी आ सकते हैं। इसी तरह फिर ये बॉडी का टैग है। हेड टैग में हेड से रिलेटेड चीज़ें आएंगी जो पेज के ऊपर लाजमी नहीं है कि सारी नज़र आ रही हों, और बॉडी के अंदर जो चीज़ें हैं वो आपको पेज के ऊपर नज़र आती हैं। तो इसके अंदर फिर इसका कंटेंट ये बन रहा है। इसी तरह टैग्स के अंदर टैग्स आप बना सकते हैं। तो head element contains meta information for the HTML page, यानी कि बॉडी के अंदर तो हम वो चीज़ें लिखते हैं जो हमें फ़ौरन वहाँ पे पेज के ऊपर नज़र आती हैं। तो हेड सेक्शन में हम पेज से रिलेटेड इसमें मेटा डाटा जिसको बोलते हैं उस तरह हम एक्सप्लेन करते हैं कि पेज किस चीज़ के मुतलका है, इसमें क्या है। तो जैसे एक चीज़ इसमें टाइटल है जो कि मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे ये ऊपर हमें नज़र आता है, ये जो टैब्स बन रही हैं यहाँ पे आपको इसका टाइटल नज़र आता है। तो ये भी पेज से रिलेटेड नहीं है, पेज से बाहर है, तो ये इसीलिए हेड सेक्शन में आता है टाइटल। तो बॉडी का टैग है इसमें, फिर और आपके ऑलमोस्ट जितने बाकी टैग्स हैं वो पेज रिलेटेड सारे इसमें आ जाते हैं, जैसे H1 और P का है। तो ये चीज़ मैं आपको वैसे बता चुका हूँ कि ये ब्रैकेट स्टार्ट होती है, ब्रैकेट क्लोज होती है और यहाँ पे टैग का नाम होता है। टैग काफ़ी सारे हैं, जैसे जैसे आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी ग्रिप उस पर बनती जाएगी। और उसी तरह जो टैग का नाम है सेम नाम आएगा जो भी टैग का नाम है, और जहाँ पे इससे पहले स्लैश लग जाएगी और ये इसका कंटेंट बन जाएगा। अच्छा, इसमें टैग्स की फिर काफ़ी सारी किस्में हैं, मतलब कुछ में कंटेंट होता है, कुछ में कंटेंट नहीं होता। जैसे अब यहाँ पे ये BR का टैग है, ये होता है पेज ब्रेक के लिए। वैसे अगर आप यहाँ पे हम ये एग्जांपल में देखते हैं कि इधर हम स्पेसेस अगर डालते हैं तो उसका फ़र्क नहीं पड़ता है डिस्प्ले में बज़ाहिर। लेकिन ये एक स्पेस ख़त्म करते हैं तो इसका फ़र्क पड़ेगा, यानी जो एक स्पेस है उसका फ़र्क पड़ता है, एक से ज़्यादा स्पेसेस जो हैं उसमें फ़र्क नहीं पड़ता। वो बेशक अब मैं नेक्स्ट लाइन पे लेके आ रहा हूँ लेकिन वहाँ पे वो वैसे ही आ रहा है। इसी तरह ये देखें, इसमें भी नेक्स्ट लाइन पे मैं कहता हूँ ये एक एक लाइन में लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे वो इसको जब हम रन करते हैं, इस पर रन पे आपने लाजमी क्लिक करना है तो तभी अब ये रन हो चुका है। यार ये कि आप जितनी दफ़ा रन पे क्लिक करें, अगर आपको तसल्ली नहीं होती कि ये चेंज कर रहा है कि नहीं, फिर आप ये कर सकते हैं कि साथ में यहाँ पे कुछ ना कुछ नंबर लिख दें अपनी अगर तसल्ली के लिए। जैसे मैं यहाँ पे 2 लिख रहा हूँ, इधर भी 2 लिख दिया। अब ये रन होगा तो नज़र आएगा मुझे, तो पता लग रहा है ये चेंज हुआ है। यहाँ पे मैं एक और जिस तरह यहाँ पे मैं कहता हूँ यहाँ पे डबल लाइन की इसमें आ रही हो, और इसको मैं यहाँ पे वैसे 3 लिख देता हूँ, क्योंकि वैसे 2 लिखा हुआ होगा, रन करूँगा तो ये हमें वही पुराने वाला दिखाएगा, तो आपको लगेगा कि शायद ये रन हुआ ही नहीं है। यहाँ पे आप 3 लिख दें, इसका मतलब ये रन हो रहा है, प्रोसेस हो रहा है, लेकिन इसमें स्पेसेस और न्यू लाइंस के लिए और तरीका है। तो न्यू लाइन आपने अगर डालनी है तो उसमें एक ये वाला टैग है BR का, BR जो है इसके ब्रेक से लफ्ज़ है। तो जैसे मैंने इसके बाद चाहता हूँ ब्रेक आए, इसके बाद चाहता हूँ ब्रेक आए, यहाँ पे ख़ुद भी ये ब्रेक है, तो अब मैं इसको रन करता हूँ तो जिस तरह मैं चाह रहा था वैसे ही आ गया। यहाँ पे एक लाइन की ब्रेक है और यहाँ पे दो लाइन हो गई, क्योंकि एक ब्रेक ये है, इससे वो नेक्स्ट लाइन पे कंट्रोल गया है, और ये फिर क्योंकि हमने इस लाइन में शुरू में ही ब्रेक लिख दिया तो ये यहीं पे ही ब्रेक हो गई है। कुछ कंटेंट इसमें नहीं लिखा हमने इसके पहले। तो जैसे इन्होंने भी यही बताया कि यहाँ पे कंटेंट नहीं है और क्लोजिंग टैग भी इसका नहीं है। अच्छा, आपको पेजेस देखने के लिए सिर्फ ब्राउज़र चाहिए, और ये इसका लॉजिकल स्ट्रक्चर इन्होंने बताया है, विजुअली बताया, थोड़ा सा आसान हो जाए समझने के लिए। और जो वाइट एरिया है इसको हाईलाइट इसलिए किया है कि ये पेज कंटेंट एक्चुअल हमें नज़र आता है, और वो भी हमें टैग नज़र नहीं आते क्योंकि HTML browser जो है वो HTML को रेंडर करके यानी प्रोसेस करके हमें दिखाता है। तो यहाँ पे हिस्ट्री है, और ये आप सरसरी से वैसे पढ़ लें, आप इतनी वो डेट्स याद रखने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि हम जब ये प्रोफेशनली Web Development करते हैं तो इनके डेट्स के साथ तो काम नहीं है। हाँ, <clears throat> अगर इसका एग्ज़ाम हमने देना होता, MCQs होते, तो फिर आपको एग्जैक्ट डेट्स याद होनी चाहिए। लेकिन यह कि आपको सरसरी तौर पे पता होना चाहिए कि 80s के आखिर में ये हुआ था, 90s के शुरू में ये हुआ, और इस तरह सो ऑन।
तो जैसे मैंने पहले भी बताया था कि ये एक चैप्टर ख़त्म होता है तो अब यहाँ पे क्लिक करें या फिर नेक्स्ट पे क्लिक करें। तो क्योंकि ये पहला सेशन है तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसमें थोड़ा सा ज़्यादा एक्सप्लेन करूँ, लेकिन हो सकता है बाद के सेशंस में हम इस तरह से ना करें। तो मेरा यहाँ पे कोशिश यही है कि इसको मैं सिर्फ गो थ्रू करूँ, आप खुद डिटेल्स के साथ इसको पढ़ें तफसील के साथ, और जो इश्यूज़ आते हैं आप नोट करते जाएं, जो चीज़ समझ नहीं आती नोट करें, जो चीज़ आप ट्राई करते हैं आपसे नहीं होती है नोट करें। तो इसी तरह आप फिर नेक्स्ट जब सेशन होगा तो आप पूछ सकते हैं सारी की सारी चीज़ें। इस फाइल जो बनाई थी इसको चलें इसको हम बाद में डिलीट करेंगे। अच्छा, ये चीज़ें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि आपको एडिटर्स चाहिए कोड लिखने के लिए। तो मैं यहाँ पे जो ख़ुद इस्तेमाल करता हूँ एक वो टूल है सबलाइम के नाम से। तो सबलाइम टेक्स्ट के नाम से एक ये कोड एडिटर है, ये आप विंडोज़ में भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिनक्स में भी और मैक में भी। तो इसमें जो इसका सबसे अच्छा फीचर मुझे जो लगता है वो यही मल्टी सिलेक्शन वाला है। इसमें आप काफ़ी तेज़ी से कम्प्लेक्स बहुत सारी लाइंस हों उसको प्रोसेस कर सकते हैं। बहरहाल आपकी ये अपनी मर्ज़ी है, आप सबलाइम करें या नोटपैड जो विंडोज़ का अपना बाय डिफ़ॉल्ट एडिटर है, टेक्स्ट एडिटर, उसी में आप अपना कोड लिख सकते हैं नोटपैड, और ये कर सकते हैं। ये फिर इस तरह और एक नोटपैड प्लस प्लस के नाम से भी है, ये भी FREE आपको मिलता है, नेट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और मेरे ख्याल है ये बाकी प्लेटफॉर्म्स के लिए भी है, अगर मैं भूल नहीं रहा तो। चलिए इसमें देख भी लेता हूँ, अभी कंफर्म हो जाएगा। प्लेटफॉर्म ऑपरेटिंग सिस्टम, अब देखें ये मेरे अंदाज़ा गलत था, ये सिर्फ विंडोज़ के लिए है। तो इसको मैं इसकी ऑफिशियल साइट खोलता हूँ तो इसमें जो आपने देखा कि मैंने सर्च करके पहले मैंने यहाँ पे विकीपीडिया का पेज खोला है। तो बाज़ औक़ात ये होता है कि आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं तो उनकी ऑफिशियल साइट के बजाय आप उनकी कोई ABC site, जैसे और साइट्स होती हैं डाउनलोड के लिए, जैसे ये फाइल हिप्पो है वहाँ से डाउनलोड या और, तो इस तरह आप के कंप्यूटर में वायरस भी आ सकता है, आप किसी गलत साइट से डाउनलोड करते हैं। तो सबसे अच्छा ये है कि आप ऑफिशियल साइट से डाउनलोड करें। तो उसके लिए मैं ये करता हूँ कि जो भी चीज़ है उसको नेट पे सर्च करता हूँ, तो आम तौर पे ये विकीपीडिया का जो लिंक है या और कोई अथेंटिक जिस वेबसाइट के बारे में मुझे पता है वहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो वहाँ पे जाके मैं फिर यहाँ पे, तो जैसे ये साइट यहाँ पे भी बताई हुई है या फिर एंड पे बताते हैं ये, तो यहाँ पे अब हम इसकी ऑफिशियल साइट पे आ गए हैं। तो चीज़ें कोशिश यही करनी चाहिए कि जो ऑफिशियल साइट है वहीं से आप डाउनलोड करें। तो यहाँ पे इसका डाउनलोड सेक्शन है और ये हमें पता लगा है कि ये सिर्फ विंडोज़ के लिए ही दस्तयाब है। सही है, तो ये काम हम अभी कर चुके हैं। पहले वो फाइल हमने जो एक टेस्ट के नाम से फ़ाइल बनाई है, विंडोज़ में नोटपैड है, टेक्स्ट एडिट है मैक में, और लिनक्स में जो अभी मैंने यूज़ किया था सॉफ्टवेयर टेक्स्ट एडिटर XCD मेरे ख्याल है इसका नाम है। बहरहाल लिनक्स की तो जितनी डिस्ट्रीब्यूशन है उनमें फिर अलग अलग से ही जी एडिट आमतौर पे आपको मिलेगा। तो ये एडिटर जो है मिलते जुलते टूल्स के साथ हैं। ये चीज़ ठीक है, हम देख चुके हैं, वहाँ पे फ़ाइल बनाई थी हमने और उसको फिर सेव किया। तो विंडोज़ में एक जो चीज़ है वो सेव करते हुए आप या तो यह है कि यहाँ पे सेव एज टाइप जो लिखी हुई है ना, जब नोट पैड में आप कोड कॉपी पेस्ट करते हैं और जब सेव करते हैं तो या तो यहाँ पे आप ऑल फाइल्स करें और यहाँ पे फाइल का नाम .htm या HTML लिखें, या ऐसे करें, या फिर दूसरा तरीका यह है कि आप सीधा जो फाइल का नाम लिख रहे हैं उसको कोटेशन के अंदर दें, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने बताया है, तो फिर वो सही सेव करेगा। वरना वो ये करेगा कि अगर आप ऐसे नहीं करते तो वो फाइल का नाम इस तरह बना देगा index.html.txt। तो क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट वो TXT की एक्सटेंशन के साथ सेव करता है फाइल नोटपैड, तो उससे बचने के लिए फिर आप कोटेशन के अंदर ये लिखते हैं। तो व्यू करने के लिए तो यही है, आप डबल क्लिक करें तो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें HTML file या HTML files के लिए आपके ब्राउज़र में ही खुलती हैं। और दूसरा इनका ये ऑनलाइन एडिटर तो है ही है। तो सेशन हमारा जारी है और अभी हम नेक्स्ट चैप्टर पे जाते हैं। और मैं एक मिनट इसमें व्हाट्सएप पे कुछ मैसेज आए हुए हैं वो देखता हूँ। अच्छा, क्योंकि कुछ लोग मुझे यही फेसबुक पे या व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं, तो ज्वाइन करने में अगर कोई मसला आ रहा है उस वजह से या कोई और वजह है। सही है, अभी इसके रिलेटेड कोई मैसेज नहीं आया हुआ है। तो अभी हम बिल्कुल ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं। बाद में तो यह है कि आपको वैम्प एनवायरनमेंट या अगर लिनक्स आपके पास है तो लाइव आपको सर्वर इस पर इंस्टॉल करने चाहिए। लेकिन ये छोटी चीज़ें तो हम वैसे भी इंस्टॉल ये सर्वर वगैरह बनाए बगैर भी चीज़ें चेक कर सकते हैं। ये चीज़ हम पीछे बता चुके हैं, स्टार्ट और एंड स्लैश के साथ जो विजिबल पार्ट है वो बॉडी के अंदर होता है। डॉक टाइप में ये केस सेंसिटिव नहीं है। केस सेंसिटिव का मतलब ये है कि आप इसको छोटे करेक्टर्स में लिखें या बड़े में लिखें, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे ये ज़्यादातर ऐसे ही ये इसको कैपिटल में लिखते हैं डॉक टाइप और आगे HTML, लेकिन आप छोटे में भी लिख सकते हैं और मिक्स भी कर सकते हैं केस। लेकिन ये एक अहम चीज़ है कि ये पहला आपका पेज का यही स्टार्ट इधर से ही होना चाहिए, ताकि ब्राउज़र, क्योंकि उनको टैग्स नज़र आते हैं, वो इससे देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसको रेंडर कैसे करना है। तो ये चीज़ देख के उनको पता लगता है कि ये HTML जो नीचे कोड लिखा हुआ है HTML5 का कोड लिखा हुआ है। ठीक है, केस सेंसिटिव नहीं है। केस सेंसिटिव हो तो फिर ऐसे ही लिखना होगा।
अब जैसे सी लैंग्वेज है उसमें केस सेंसिटिव है। एक वेरिएबल आप कैपिटल वी के साथ बनाते हैं, एक छोटे वी के साथ बनाते हैं, तो दोनों अलग दो वेरिएबल्स हैं। जबकि टैग्स आपके आप छोटे बड़े दोनों तरीक़ों से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे बहरहाल ये W3 school में जो कन्वेंशन है वो यही है कि ये इसमें डॉक टाइप कैपिटल में लिखते हैं और बाकी टैग्स आलमोस्ट वो लोअर में छोटे केसेस में लिखते हैं। तो अभी ये पहला टैग के बारे में बता रहे हैं, जो हमने जो पेज एलिमेंट पे जो विजिबल होते हैं उसमें ये H1 का हमने किया था, तो ये H6 तक लेवल्स हैं हेडिंग्स के। तो ये देखिए छोटा है, H1 सबसे बड़ी हेडिंग है। तो इसमें आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक हम इनको इस्तेमाल करते हैं। ये लाज़मी नहीं है कि ऐसे सीक्वेंस में हो, हम ऊपर नीचे भी इनको लिख सकते हैं। जैसे एक बुक है तो उसमें तो हम देखें ऐसे होंगे, चैप्टर्स होंगे। H1 से मैं बल्कि यहाँ पे एक स्ट्रक्चर थोड़ा सा बना भी लेता हूँ, H1 और चैप्टर मसलन ये 1 है, H1, ये फिर मैं कहता हूँ कि ये चैप्टर 2 है। तो इसमें देखिए यहाँ पे हम सिर्फ 2 को तब्दील करेंगे, बाकी H1 की जो है हेडिंग वो रहने देंगे, क्योंकि यहाँ पे इसी को H1 होना चाहिए। तो अब इसमें हो सकता है कि आगे कुछ एक सब सेक्शन हो, इसमें फिर हम इसको H2 करेंगे, CH chapter 01.01, ये कोई सेक्शन है बिलफर्ज H2। तो इसी तरह हम स्ट्रक्चर ये फिर आगे किसी और की भी सब चैप्टर्स और हो सकते हैं। तो ये सिर्फ बताने के लिए किया कि यह ना हो कि आप लोग हमेशा इसको ऐसे ही समझे कि ये ऐसे ही लिखना है, नहीं, ये हमें अपनी ज़रूरत जिस तरह है टैग्स को उस तरह इस्तेमाल करना है। और पैराग्राफ के टैग है और उसमें जितनी दफ़ा पैराग्राफ आता है आप इस तरह पी लिखें और पी लिखें, और ये बीच में स्पेस खुद वो शामिल कर रहा है। अगर आप इसके बगैर करेंगे तो ये एक एक्सपेरिमेंट्स ये करने चाहिए चीज़ें, क्योंकि इसी में आपको सीखने का मौका मिलता है। आप गलतियाँ करते हैं तो अब हमें बज़ाहिर लगता है ये दो पैराग्राफ्स बन जाएंगे, लेकिन इसको रन करें तो हम देखते हैं वो एक लाइन में ही आ जाता है। तो इस वजह से फिर हमें इसी तरह पैराग्राफ जो हों पैराग्राफ का टैग दे के ही लिखना चाहिए। तो अभी तो खैर उन्होंने छोटा सा लिखा है, इससे हमें वो सही तरह पैराग्राफ का पता नहीं लग रहा, तो इसको मैं बल्कि लिख लेता हूँ। ये टाइपिंग सीखें तो आपको आमतौर पे इस तरह की एक लाइन लिखने को मिलती है जिसमें आपको प्रैक्टिस कराई जाती है, क्योंकि इसमें तकरीबन सारे अल्फ़ाबेट्स आ जाते हैं इस सेंटेंस में। तो अब देखिए, अब आपको पता लग रहा है कि ये पूरा एक पैराग्राफ है, और जब पेज के एंड पे टेक्स्ट ज़्यादा हो तो वो फिर ऑटोमेटिकली नेक्स्ट लाइन पे मूव कर जाता है। अभी देखिए मैं इसको छोटा भी करता हूँ तो वो खुद नेक्स्ट लाइन पे मूव करता जा रहा है। तो ये चीज़ ऑटोमेटिक होती है, इसको हम वैसे रिस्पॉन्सिव कहते हैं, लेकिन बाकी चीज़ों में तो हमें ये कोड लिख के करना पड़ता है उसको रिस्पॉन्सिव, लेकिन टेक्स्ट बाय डिफ़ॉल्ट इसी तरह ये बॉक्स छोटा होगा तो वो हाइट लंबी उसकी होती जाएगी। सही हो गया। और लिंक्स देखें, पेज हमारा अगर हम कहते हैं एक वेबसाइट है तो वेबसाइट हम तब उसको बोल देंगे कि पेजेस आपस में लिंक्ड होंगे। तो पेजेस अगर लिंक्ड नहीं है, हर चीज़ के लिए आपको ऊपर URL में लिख के करना पड़ता है, जैसे अबाउट अस का पेज है, हिस्ट्री का पेज है, प्रोडक्ट्स का पेज है, कंटेक्ट अस का पेज है। तो वो URL में अगर आपने खुद याद रख के लिखना है तो वो आपस में लिंक्ड नहीं है, उसको पूरी हम वेबसाइट नहीं कह सकते, वो पेजेस ही हैं। तो आमतौर पर ये होता है कि ऊपर मेन्यू टॉप पे, साइड बार राइट लेफ्ट या फुटर में कहीं ना कहीं लिंक्स आपके पेज के बने होते हैं। तो लिंक बनाना जो एक बुनियादी चीज़ है, तो इसमें हम अभी देखेंगे कि लिंक किस तरह बनाते हैं। बाकी चीज़ें आप नोट करें, ये चीज़ें आप पहले से कर चुके हैं, ये भी और ये भी, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। तो यहाँ पे एक इन्होंने नई चीज़, एक तो ये टैग नया है और एक इसमें और काम भी नया हुआ हुआ है। वो अब हम इसको पहले डिवाइड करते हैं। डिवाइड ऐसे कि ये टैग की ब्रैकेट स्टार्ट हुई, टैग की ब्रैकेट क्लोज हुई, तो ये हो गया स्टार्ट टैग और ये हो गया क्लोज टैग। ये तो चीज़ हमें पहले भी पता है, क्लोज टैग स्लैश के साथ होता है। तो ये इसका आ गया कंटेंट। तो ये हम देखते हैं कि कंटेंट तो एज it is नज़र आ रहा है, बल्कि इसमें हम थोड़ा सा चेंज भी करते हैं ताकि हमें विजिबल हो। कंटेंट एज it is आ रहा है, जो चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही है वो ये वाली चीज़ है, लिंक है। लिंक नज़र नहीं आ रहा है लेकिन हमें इसको टेक्स्ट को देख के पता लग रहा है इसमें फ़र्क है, इसी वजह से इसका कलर और यहाँ पे अंडरलाइन ये हुआ हुआ है।
तो एरो इसके ऊपर लेके जाएँ तो ये पता लग रहा है एक लिंक है। तो यहाँ पे एक चीज़ आप नई सीख रहे हैं कि जो टैग्स होते हैं, पहले तो हमने इसी तरह पढ़ा है, ये टैग होता है। तो यहाँ पे ये जो उसकी क्लोजिंग ब्रैकेट है, इससे पहले पहले आप इसमें एट्रीब्यूट्स लिख सकते हैं। तो एट्रीब्यूट का इसका सिंटैक्स ये होता है कि एट्रीब्यूट का नाम, जो भी एट्रीब्यूट का नाम है वो आप यहाँ पे लिखें। मसलन में ये उसका मिसाल के तौर पे एट्रीब्यूट का नाम है, एट्रीब्यूट नेम। फिर इसमें यह इक्वल साइन आपने डालना है और कोटेशन के अंदर आपने वैल्यू देनी है कि ये उसकी वैल्यू है। तो इसी तरह एक एट्रीब्यूट भी हो सकता है, जैसे कि ये हमने एक अभी लिखा है, एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। एट्रीब्यूट 2, अभी तो वैसे मैं डमी लिख रहा हूँ। हर टैग के अपने एट्रीब्यूट्स होते हैं, कुछ एट्रीब्यूट्स कॉमन हैं और कुछ मखसूस हैं। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी। इसी तरह सो ऑन, यानी ब्रैकेट क्लोज होने से पहले पहले आप और इसमें लिख सकते हैं एट्रीब्यूट्स, एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। तो अभी जो हम एग्जांपल देख रहे हैं ये एंकर टैग, ये एंकर टैग भी इसको बोलते हैं, लिंक टैग की। तो इसमें href का एट्रीब्यूट का नाम है href। तो H for hyper और REF for reference, hyper reference, यानी कि लिंक। तो इसमें हमने ये कोटेशन के अंदर वैल्यू दी है और इसकी वैल्यू URL होता है। तो इस पे भी हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वही लिंक खुल जाएगा, क्योंकि ये काम हुआ हुआ है फ्रेम्स के अंदर, तो ये इसीलिए इधर खुल गया है, वरना अगर हमारा पेज होता तो वो फुल पेज में ही खुलता। तो इसमें एक और चीज़ नोट करने वाली है, मैं दोबारा इसको रीलोड करता हूँ और यहाँ पे लिंक को थोड़ा सा चेंज करता हूँ वैसे अपने टेस्टिंग के लिए। अच्छा, इसमें आप नोट करें, बल्कि मैं एक और लिंक बना लेता हूँ, this is a link, या इसको लिंक 1 लिख देता हूँ। ऊपर हम जैसे मेन्यू बार होती है ना, मेन्यू बार की तरह हम बनाते हैं लिंक 1 और लिंक 2, यहाँ पे 2 लिख देता हूँ और यहाँ पे ये मैं जो चेंज किया था इसको ख़त्म कर देता हूँ। उसकी वजह है कि आपको दिखाने के लिए। तो देखें इसका कलर चेंज आ रहा है और इसका नीला आ रहा है। तो जो विजिटेड लिंक होते हैं वो इस तरह आते हैं हमें नज़र, और जो अभी विज़िट हमने नहीं की अभी तक आज तक, तो वो उनका कलर हमें इस तरह नज़र आता है। तो ब्राउज़र में कैशिंग हो रही होती है, यानी कि वो चीज़ें कुछ सेव कर रहा होता है, जैसे कि जो जो लिंक विज़िट किए हुए हैं उसको पता होता है ब्राउज़र को, तो वो ऑटोमेटिकली इसको इस तरह दूसरे कलर में दिखाता है, और जो लिंक होते हैं नए उनको ऐसे नीले कलर में दिखाता है। तो आमतौर पे अब ये देखें हमने दो लाइन्स में लिखा है, बज़ाहिर तो लगता था कि दो ऊपर नीचे आएगा, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि BR का टैग इस्तेमाल करना पड़ता है अगर आप उसको नीचे लाइन पे टेक्स्ट को लाना चाहते हैं। <clears throat> लेकिन जो हेडर में मेन्यू होता है आमतौर पे हम देखते हैं कि उसमें इस तरह के बाज़ औक़ात ये पाइप साइन के साथ डिवीजन की होती है। तो हम इस तरह करके भी इसको देख लेते हैं, ये जिस तरह के डिवीजन एक हो गई है। तो ये तो था, अभी हम पढ़ रहे थे लिंक टैग एडिशनल। अच्छा, ये जो एट्रीब्यूट्स होते हैं ये आपका जो टैग है उसी के HTML element या टैग उसी के रिलेटेड और चीज़ें बताते हैं कि ये इस एंकर टैग का हाइपर लिंक ये है। अच्छा, इसमें फिर इमेजेस आपका वेब पेजेस जो है अक्सर इमेजेस आपके इमेजेस के बगैर आपको वेब पेज मुश्किल ही नज़र आए। तो अभी हम देखते हैं कि इमेज किस तरह ऐड करनी है। अच्छा, इसमें आप देखें ये चीज़ें तो कॉमन है, इसको दोबारा से एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं, और ये चीज़ भी पहले हम देख चुके हैं। नई चीज़ इसमें ये है, लेकिन इसमें जो कुछ चीज़ें इसमें नई हैं। एक तो ये टैग नया है, और दूसरी बात यह कि इसका यहाँ पे इस तरह क्लोजिंग टैग नहीं बना हुआ। IMG image के लिए ये शॉर्ट IMG बोलते हैं, तो इसका क्लोजिंग नहीं है। इसका सेम वही है जिस तरह BR वाला टैग था ना, उसकी क्लोजिंग नहीं था और कंटेंट भी नहीं था, तो ये सेम ऐसे ही है। और इसमें दूसरी नोट करने वाली चीज़ है, ये एट्रीब्यूट्स है। एक ये है, एक ये एट्रीब्यूट है, फिर एक ये है, ये 1 2 3 4 एट्रीब्यूट्स इन्होंने दिए हैं और चारों को अलग अलग वैल्यूज़ दिए हैं, क्योंकि वैल्यूज़ उसके डिपेंड करता है एट्रीब्यूट क्या है। तो यहाँ पे ये फाइल इन्होंने एक दी है, फाइल का नाम है SRC। अब ये इसके लिए मखसूस हैं कुछ एट्रीब्यूट्स। अब कुछ जो एट्रीब्यूट्स होते हैं वो मैं आपको ये मसलन यहाँ पे टाइटल, क्योंकि देखिए सब चीज़ें मुझे भी याद नहीं होती, कुछ चीज़ें याद रहती हैं, कुछ याद नहीं रहती, कुछ चीज़ें जब ज़रूरत पड़ती हैं तो उस वक़्त हम सर्च करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे मसलन मैं थोड़ा सा लंबा सा स्ट्रिंग लिखता हूँ, अच्छा, इसके मकसद है, मैं आपको दिखाता हूँ। वैसे तो ये और ही ज़हन में चीज़ आ गया तो मैं आपको दिखानी शुरू कर दी है। अच्छा, ये जो टाइटल का एट्रीब्यूट है ये भी नज़र नहीं आता है सामने की तरफ, लेकिन क्या है जब आप एरो लेके जाएंगे उस एलिमेंट के ऊपर तो ये इस तरह टूल टिप में नज़र आता है। तो ये कॉमन है। कॉमन से मुराद ये है कि ये आप और जगहों पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं अगर ये यहीं पे करूँ, यहाँ पे अब स्पेस लाजमी होनी चाहिए। ये तकरीबन सब टैग्स के साथ इस्तेमाल हो सकता है। जैसे अब मैं इसके ऊपर लेके जाऊँगा एरो, यहाँ पे भी आएगा, यहाँ पे भी नज़र आएगा। तो इसका फ़ायदा है, टाइटल एट्रीब्यूट का काफ़ी फ़ायदा है कि अगर आपके पास कुछ जगह ऐसी थोड़ी सी है, आप लिख नहीं सकते कंटेंट, तो आप फिर टाइटल के एट्रीब्यूट में लिख देते हैं। इसमें यह कि एरो जब आप लेके जाएंगे उस चीज़ के ऊपर तो आपको इस तरह टूल टिप नज़र आ जाएगी। अच्छा, इसमें अब जो चीज़ें कुछ नोट करने वाली हैं वो है, ये एक फ़ाइल है और अब ये सर्वर के ऊपर ये वाला पेज पड़ा हुआ है और ये फ़ाइल भी इसी URL या इसी फोल्डर के अंदर पड़ी हुई है। अब ये फोल्डर कौन सा है, अब ये हम देख सकते हैं। ये तो हो गया वेबसाइट का एड्रेस हो गया, यहाँ तक URL इसका डोमेन हो गया ये, और ये अब उस सर्वर के ऊपर वहाँ पे एक HTML का फोल्डर है और इस फोल्डर के अंदर ये हमारी फ़ाइल, सर्वर की फ़ाइल जो चल रही है, ये ASP में बना हुआ है। जो हमारी कोर्स है, कोर्स उसमें हम इंशाल्लाह PHP करेंगे। तो ये आगे और इसकी चीज़ें फिर URL की होती हैं। तो ये फ़ाइल इसी फोल्डर के अंदर है। तो ये हम चेक कैसे कर सकते हैं कि ये URL copy करें, एक नई टैब में लिखें और इसके बाद ये जो फाइल का नाम है आप यहाँ से कॉपी करें। देखें ये चीज़ें खुद करके देखने वाली होती हैं, आपको बना के कोई चीज़ें नहीं देगा। ये चीज़ें आप खुद टेस्ट किया करें इस तरह की, और ख़ुद से आपको लिखना है। तो ये देखिए ये फ़ाइल सर्वर के ऊपर मौजूद है। ये हमने जिस तरह उसको फुल URL लिख दिया है, तो वो हमें कैसे पता लगा है, वो यहाँ से पता लगा है कि इन्होंने ये, इसको रिलोड कर लेता हूँ, वो अपनी असल हालत में आ जाए। तो यहाँ पे हमने इसको रन किया है तो हमें ये पता लग रहा है कि ये फ़ाइल मौजूद है, इसलिए ये नज़र आई है, वरना ये नज़र नहीं आती। जैसे कि हम जानबूझ के फ़ाइल के नाम कुछ गलत लिख देते हैं, मसलन मैं इसके शुरू में X लिख देता हूँ, अब रन करता हूँ तो अब क्या हुआ है कि वो फाइल, क्योंकि सर्वर पे ये फाइल है ही नहीं, और फिर क्या हुआ है कि ये ALT जो लिखा हुआ है ना, अल्टरनेटिव के लिए ये होता है एट्रीब्यूट। तो अगर तो फाइल होगी सोर्स सोर्स के एट्रीब्यूट में जो वैल्यू है, ये फाइल सर्वर पे मौजूद होगी तो ये फाइल हमें इमेज नज़र आ जाएगी। अगर इमेज नहीं होगी, सर्वर पे कोई URL में मसला है कुछ भी, तो फिर ये ALT में जो लिखा हुआ है ये नज़र आएगा हमें। तो मैं इसके फ़ाइल का नाम वापस कर देता हूँ, फिर रन करता हूँ। तो यहाँ पे इन्होंने साइज़ मेंशन किया है इतने पिक्सल। आपको अगर ज़रूरत है, या इसको मैं भी हटा के देखता हूँ, इसकी ओरिजिनल अभी हालत में ये आएगी बाय डिफ़ॉल्ट जो इसका साइज़ है, इसका साइज़ तकरीबन यही है, इसका मतलब है। लेकिन किसी जगह भी होता है आपको थोड़ी सी बड़ी या थोड़ी सी छोटे साइज़ में चाहिए होती है। जैसे मैं कहता हूँ मुझे ये 50 पिक्सल में चाहिए और ये 75 में हो विड्थ और हाइट, तो ये हम देखेंगे ये छोटी हो जाएगी। लेकिन किसी जगह पे हो सकता है आपको इसी की ज़रूरत पड़ गई है, ये 150 पिक्सल में हो और ये 200 में, तो हम इसको चेंज कर सकते हैं। लेकिन इसको जितना बड़ा करेंगे उतने ही पिक्सल इसके फटने से शुरू हो जाएंगे। 300 कर देता हूँ और इसको 400 कर देता हूँ, यानी कि इस रेजोल्यूशन ख़राब होती है अगर आप बड़े उसको करके दिखाएंगे। तो अगर बहुत छोटा आप इसको दिखाते हैं 50 बाई 75, तो इस तरह छोटा करके दिखाने में एक चीज़ का नुकसान भी है, वो ये है कि आपका फ़ाइल का जो साइज़ है इसको अगर हम डाउनलोड करें तो ये साइज़ वही रहेगा। इसका हम ये अब साइज़ देखते हैं, केबीज़ में ही होगा, 4.4 KB, और सेव हुई है तो थोड़े से फिर ये एक्स्ट्रा उसमें केबीज़ के साथ सेव हुई है। तो 4.4 KB इसका साइज़ है। तो जब आप इसको यहाँ पे हम लिख के ओपन करते हैं तो इतने हमारे 4.4 KB इस्तेमाल होते हैं नेट से इधर डाउनलोड होने में। तो यहाँ पे जब हम पेज भी लोड करते हैं तो इतनी आपको कम से कम पहली दफ़ा जब लोड होता है तो इतनी आपको KBs 4.4 KBs download होती हैं, क्योंकि बाद में तो कुछ कैशिंग ब्राउज़र कर लेते हैं तो दोबारा वो लोड नहीं होती। तो इसमें फिर नुकसान ये है कि एक फ़ाइल मिसाल के तौर पे ये 1 MB की है और आप उसको ये 50 बाई 75 शो कर रहे हैं, शो तो वो इतनी होगी लेकिन असल में उसकी विड्थ आप समझे पूरे पेज जितनी है। तो ये हम थोड़ा सा देखिए एक्सपेरिमेंट करते हैं ऐसे।
एक बैकग्राउंड कोई देखते हैं नेट से, इमेजेस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे टूल्स पे क्लिक करते हैं और साइज़ यहाँ पे हम देखें, यहाँ पे और भी पैरामीटर्स हैं मेंशन कर सकते हैं। इसमें लार्ज कर देते हैं ताकि हमें जो इमेज मिले वो ज़रा सी बड़ी हो। मिसाल के तौर पे यहाँ पे इसका साइज़ भी शायद आ रहा हो, साइज़ तो नहीं आ रहा, लेकिन ये लग रहा है कि साइज़ इसका बड़ा ही है। और यहाँ से लोड होने में भी देर लग रही है, इससे भी हमें अंदाज़ा हो रहा है कि साइज़ इसका बड़ा है, बल्कि ये ज़्यादा बड़ी है मेरी, मतलब जो तवक्को है ना उससे बड़ी है। तो इसको हम राइट क्लिक करके नई टैब में ओपन करते हैं। तो पहली दफ़ा ये ओपन होने में इसने देर लगाई है। अब ये URL है, इस पूरे को हमने कॉपी कर लिया है और जिस तरह यहाँ पे ये उसी फोल्डर के अंदर फाइल अगर हो जिस फोल्डर के अंदर आपका ये सर्वर की ये ASP की फ़ाइल है, अगर तो उसी फोल्डर के अंदर हो, जैसे कि हमने नई टैब में खोल के देखा था, तो फिर आप सिर्फ उसका नाम लिखना ही काफ़ी है। तो अगर वो किसी सब फोल्डर के अंदर है ये वाली फ़ाइल, तो फिर आप वो सब फोल्डर का नाम लिख के और फिर फ़ाइल का नाम लिखेंगे। तो अगर वो फ़ाइल किसी URL पे है और किसी और सर्वर पे है तो हम उसका पूरा पाथ यहाँ पे कॉपी कर देंगे। तो इसको हमने रन किया तो देखिए छोटा सा तो उसको दिखा दिया है, लेकिन इसका असल साइज़ क्या है इसको हम डाउनलोड करके देखते हैं। तो इसका साइज़ हम देख सकते हैं 1.1 MB है। तो आप इस पेज को लोड करते हुए 1 MB से भी ज़्यादा सिर्फ इसने इस्तेमाल किया, इस इमेज ने, पहली दफ़ा जब होगी। दूसरी दफ़ा तो वो मैंने बताया कि कैशिंग हो जाती है तो दोबारा तो ये लोकल कंप्यूटर से ही लोड हो जाएगी। लेकिन आप ये सोचें कि एक आध फाइल इस तरह की हो तो कोई इतना मसला नहीं है, लेकिन आपका साइट ऐसी है जिस पे प्रोडक्ट्स हैं और हर प्रोडक्ट का पेज इसी तरह 1-1 MB का है और आप 10 प्रोडक्ट्स आप दिखा रहे हैं एक पेज के ऊपर, बाद लोग इससे ज़्यादा दिखाते हैं, 20 दिखा रहे हैं, 50 दिखा रहे हैं। तो अगर सब इमेजेस इतने ही MBs की हैं तो फिर ये होगा कि वो पेज फर्स्ट टाइम जब लोड होगा तो उतने MBs download होंगे। 50 अगर आप दिखा रहे हैं तो 50 MBs होंगे। तो ये एक बाद में मेजर इशू बन जाता है। तो अब ये इशू मैंने जो ख़ुद नोट किया है वो एक ये पाकिस्तान की साइट है bras.pk, यहाँ पे ये मैंने इशू नोट किया है कि इनके अब देखें ये देर लग रही है ये लोडिंग होने में। अब चक्कर क्या है कि इन्होंने इमेजेस को रीसाइज़ करके सेव नहीं किया, तो ये एक इनकी साइट पे मेजर इशू है।
देर लगती है चीज़ें लोड होने में, क्योंकि इन्होंने जो ओरिजिनल इमेजेस के साइजेस थे वही रखे हैं। हालांकि इसमें बेहतरीन तरीका ये होता है जब इमेजेस लोग लोड करें तो आप उनको जो आपने फ्रंट पेज पे दिखानी है उनको रीसाइज़ करके करें। यानी तकरीबन अगर ये इसी साइज़ की ये दिखा रहे हैं सब जगह पे, तो तकरीबन इसी साइज़ से इसको रीसाइज़ करके सर्वर पे सेव करें जब वो फाइल्स अपलोड कर रहे हैं आप तब। और फुल साइज़ की भी आप रखें कि वो ज़रूरत जब पड़े तो फिर उसको आप इस्तेमाल करें। अब जैसे कि मैं अगर इसको देखना चाहूँ, इंस्पेक्ट एलिमेंट करते हैं, आप किसी भी पेज के एलिमेंट के ऊपर क्लिक करके इंस्पेक्ट एलिमेंट कर सकते हैं। अगर आप गूगल क्रोम यूज़ कर रहे हैं तो F12 दबाएंगे तो ये तब भी आ जाती है। तो मिसाल के तौर पे हम ये लैपटॉप की फ़ोटो के ऊपर हमने इंस्पेक्ट एलिमेंट किया है और यहाँ पे इसका हमें ये साइज़ नज़र आ रहा है। इसको मैं नई टैब में ओपन करता हूँ, इसको मैं कॉपी करके नई टैब में ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे तो चलें इसका इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो फ़र्क ज़्यादा हो जैसे कि मैं बता रहा था MBs का, तो फिर आपको मेजर इशू है। लेकिन यहाँ पे इनके मैंने सर्वर पे ये चीज़ नोट की है कि ये लोड होने में देर लगाता है, तो उससे मुझे यही लगता है कि ये इमेजेस इन्होंने रीसाइज़ करके सेव नहीं की हुई। चलिए यहाँ पे तो वैसे वो इशू नहीं लग रहा जिस तरह मैं समझ रहा था, लेकिन अगर आपके सर्वर पे ये इशू है तो ये फिर बाद में मेजर इशू बन सकता है। इसीलिए आपने जिस साइज़ में सेव आपने शो करवानी है, आप कोशिश करें कि उसी साइज़ में फ़ाइल्स को रीसाइज़ करके सर्वर पे रखें, या जब आप अपलोड करते हैं तो आपके जो सर्वर लैंग्वेज जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसके कोड में ये लिखें कि वो इसके थंबनेल्स बनाए, या उसके छोटे साइज़ में अगर आपकी है तो वो थंबनेल्स या छोटे साइज़ में सेव करे।
चलें, इसमें हम कुछ ज़्यादा ही गहराई में चले गए हैं इसमें। तो ये इसके एट्रीब्यूट्स हैं। तो इसमें मेरी कोशिश यही थी कि जो हम चीज़ें हैं उसमें जो ज़्यादा अहम लगती हैं उनको हम ज़्यादा डिटेल के साथ करें। तो पेज का हम सोर्स देख सकते हैं, जैसे कि मैं अपनी अगर साइट खोलता हूँ esite.pk, इस पर आप राइट क्लिक करें और यहाँ पे आपको एक आ रही है ऑप्शन व्यू पेज सोर्स, और इसकी शॉर्टकट भी है Ctrl U के साथ। तो ये इसका अब सोर्स कोड दिखा रहा है। तो किसी पेज का भी आप सोर्स देख सकते हैं, Ctrl U के साथ भी देखें हो रहा है। तो सोर्स आप ये वाला देख सकते हैं किसी भी पेज का। तो इसमें जो चीज़ें HTML, CSS, JavaScript की हैं वो तो आपको यहाँ पे नज़र आएंगी, लेकिन अगर कुछ चीज़ें PHP से रिलेटेड हैं तो वो आपको यहाँ पे नज़र नहीं आएंगी सोर्स में। वो क्योंकि PHP process होती है सर्वर पे, तो वो क्लाइंट पे भेजने से पहले ही प्रोसेस हो के फिर वो भेजी जाती हैं, इसलिए आपको यहाँ पे PHP की कुछ चीज़ नज़र नहीं आएगी, क्योंकि ये जो चीज़ है ये क्लाइंट पे पहुँची है तो ये उसको नज़र आती है। तो जब हम ये URL लिख के एंटर दबाते हैं तो उस वक़्त ये सर्वर पे रिक्वेस्ट जाती है, तो सर्वर देखता है कि इस पे जो जो PHP से रिलेटेड चीज़ें हैं या जो भी सर्वर लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है वो सर्वर पे एग्जीक्यूट होती है और फिर वो ब्राउज़र पे भेजी जाती है। और ब्राउज़र फिर आपको जो यही HTML है, CSS है, जावास्क्रिप्ट है, इसको रेंडर करके इस तरह दिखाता है। अब ये असल में इसकी हालत ये है, लेकिन HTML उसको प्रोसेस करके हमें दिखाता है तो वो फिर हमें इस तरह नज़र आता है। अच्छा, अब इसकी चार्जिंग कम है तो मैं इसको चार्जिंग पे लगा दूँ लैपटॉप की। तो इसको मैं चार्जिंग पे लगाता हूँ। तो ये हमारे पास सोर्स है। तो यहाँ पे यही बताया गया कि आप इसका सोर्स पेजेस का देख सकते हैं या फिर इंस्पेक्ट एलिमेंट कर सकते हैं, जैसे कि राइट क्लिक किया और पेज का उस एलिमेंट का सोर्स देख लिया कि ये यहाँ से हमें पता लग रहा है कि ये पैराग्राफ है।
और इसके अंदर फिर ये एक और टैग भी है कोड का। तो यहाँ पे क्लिक करें तो ये राइट साइड पे आपको ये CSS नज़र आ रही है। तो अभी खैर हमने CSS पे काम नहीं करना, लेकिन ये यहाँ पे आप इसको देख के चेक कर सकते हैं कि CSS क्या लगी हुई है। तो यहाँ पे हमारा बेसिक्स जो हैं ये हमारी हो चुकी हैं। सही, इसमें अब हम देखते हैं कि पेज एलिमेंट्स या HTML tags जो हैं, ये चीज़ हमने शुरू में ही देख ली थी कि स्टार्ट टैग होता है, कंटेंट होता है और फिर क्लोज हो जाता है। सिंटैक्स इसका ये है, ये तकरीबन ये हम चीज़ें देख चुके हैं। नेस्टेड एलिमेंट हैं, मतलब शुरू में इन्होंने क्या किया कि इनको एक ओवरव्यू सा दिया है, तो फिर अब ये प्रॉपर उसको बता रहे हैं। नेस्टिंग होती है, ये भी हम देख चुके हैं। इनमें कोई और ख़ास बात नहीं है। अच्छा, अब देखें यहाँ पे एक सिंटेक्स हमें चीज़ों के बताए गए हैं कि ये सिंटेक्स है हेडिंग का, ये इसका इसका। लेकिन हम ये चीज़ देखते हैं कि आप अगर कुछ चीज़ें बीच में भूल जाते हैं लिखने, तो आपका जो ब्राउज़र है वो फिर भी जो बेस्ट उसको व्यू हो सकता है वो उसको प्रोसेस कर लेता है। जैसे कि यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्लोजिंग टैग मिस कर दिया इन्होंने, लेकिन ये दिखा रहा है फिर भी रिज़ल्ट ठीक दिखा रहा है। लेकिन ये इसको रूटीन नहीं बनाना चाहिए। उसकी वजह यह है कि आपके कोई मेजर इशू भी बन सकता है और बाज़ औक़ात फिर ये आपके इश्यूज़ आपको समझ नहीं आती, ये ऐसे छोटी छोटी गलतियों से ही फिर शुरुआत होती है।
यानी कि ये उसको दिखा देता है, लेकिन आप कोशिश करें कि लिखें प्रॉपर टैग्स, क्लोजिंग टैग लिखें। अच्छा, ये जो हमने BR का टैग किया था इसको हम कहते हैं कि ये एम्प्टी एलिमेंट, यानी इसके कंटेंट कुछ भी नहीं है, तो इस वजह से केस सेंसिटिव नहीं है। पैराग्राफ का टैग आप कैपिटल में दें, लोअर में दें, चलेगा। अच्छा, एक तो चीज़ ये है कि यहाँ पे ट्यूटोरियल्स पड़े हुए हैं, दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे इन्होंने रेफरेंसेस भी देखे हुए हैं, लिखे हुए हैं। तो रेफरेंसेस के हमें ये फ़ायदा है कि मिसाल के तौर पे आपको अगर किसी एक टैग के बारे में तफसील नहीं समझ आ रही कि इसमें एट्रीब्यूट ये एग्जिस्ट करता है नहीं करता है, तो आप इनके रेफरेंसेस में जाके देख सकते हैं। तो मिसाल के तौर पे मैं अगर ये नीचे लिंक में देखिए, ये पता लग रहा है टैग का इसने रेफरेंस है, इसको मैं नई टैब में खोलता हूँ। तो यहाँ पे एग्जाम्पल इसकी बताई उन्होंने, डेफिनेशन और यूजेज बताया है, सपोर्ट के बारे में बता रहे हैं कौन कौन सा ब्राउज़र सपोर्ट करता है, और यहाँ पे कुछ एट्रीब्यूट्स ग्लोबल हैं और कुछ इवेंट्स भी होते हैं एट्रीब्यूट्स के साथ साथ, और कुछ डिफ़ॉल्ट आपके इसमें होती हैं। H1 की साइज़ क्या होगा, फॉन्ट क्या होगा, वो आपके ब्राउज़र एंड पे होता है। तो आप इसको फिक्स भी कर सकते हैं कि बजाय इसके कि ब्राउज़र अपने हिसाब से चेंज करे। तो यहाँ पे आप ये मेंशन कर रहे हैं कि इसकी डिफ़ॉल्ट CSS क्या होती है, यानी इसका डिज़ाइन हमें डिस्प्ले कैसा नज़र आएगा। तकरीबन सभी का इन्होंने बता दिया है। तो ये हमारे कुछ ग्लोबल एट्रीब्यूट्स हैं। एक तो मैंने आपको बताया था कि टाइटल का एट्रीब्यूट सब तकरीबन टैग्स के साथ इस्तेमाल हो सकता है। तो बहरहाल ये सब के सब आप हमें आने ज़रूरी नहीं है और मुझे भी नहीं आते, तो ज़रूरत पड़े तो फिर आपको पता होना चाहिए कि कहाँ से चीज़ें मिलेंगी। तो इसको क्लोज़ करते हैं और इवेंट्स हैं, इवेंट्स ये ज़्यादा काम हम इसमें जावास्क्रिप्ट में पढ़ेंगे, जैसे ऑन लोड या ऑन क्लिक इवेंट जो ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं।
और ये जब कंट्रोल से आप मूव कर रहे होते हैं नेक्स्ट कंट्रोल पे तो ये यूज़ होता है, और जब फोकस आपका एलिमेंट होता है तब। तो ये हम आगे पढ़ेंगे। ये ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो जावास्क्रिप्ट में ही हैं। इवेंट्स इंटरेक्टिव आपका पेज हो जाता है ना, तो ये रेफरेंस है, तो इस पे हमें गाय बगाए आना पड़ता है क्योंकि कुछ चीज़ें हमें याद रह जाती हैं, कुछ याद नहीं रहती। तो ये रेफरेंसेस हमें जिस तरह एंकर टैग या फुल रेफरेंस हमें यहाँ से पता लग रहा है। तो ये ऑफिशियल साइट नहीं है HTML की, लेकिन यह कि इनका अच्छा कंटेंट है सीखने के लिए, ख़ास तौर पे नए लोगों के लिए अच्छा है। उसका जैसे कि इनका ये स्ट्रक्चर है, डेफिनेशन, यूजेज, टिप्स वगैरह, ब्राउज़र कौन कौन से सपोर्ट करते हैं इस टैग को, सारे तकरीबन सपोर्ट करते हैं। अब इसमें देखिए एट्रीब्यूट हमने एक पढ़ा था, इसमें और एट्रीब्यूट भी हैं, एग्जाम्पल्स हैं, इसको भी हम क्लोज़ करते हैं। तो मकसद यही बताना था कि इसके रेफरेंस यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं फ्यूचर के लिए। तो नेक्स्ट चैप्टर पे हम जाते हैं। तकरीबन हम ये चीज़ें पढ़ चुके हैं एट्रीब्यूट की, इसको हम गो थ्रू करते हैं। जैसे इमेज में सोर्स का एट्रीब्यूट है, विड्थ हाइट का एट्रीब्यूट है, आल्ट का हमने ये देखा है कि जब इमेज किसी वजह से इसका नाम गलत हो जाए या आपने किसी और सर्वर की इमेज दी थी और वहाँ सर्वर पे, क्योंकि आपका कंट्रोल तो नहीं है, दूसरे सर्वर पे वो फाइल रिमूव कर दिया उन सर्वर वालों ने, तो फिर आपका ये आल्ट वाला एट्रीब्यूट काम आता है कि उसकी जगह लिखा हुआ आ जाता है। यहाँ पे मेरे ख्याल है इन्होंने जानबूझ के शायद गलत किया होगा जी, तो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। और यहाँ पे अच्छा, इसमें एट्रीब्यूट में एक अहम एट्रीब्यूट एक स्टाइल का भी है। जैसे देखें कि ये टेक्स्ट अभी तक हमने देखा है, हमने जो टेक्स्ट लिखा है वो ब्राउज़र का जो डिफ़ॉल्ट कलर है वो उसी में आ रहा है, ब्लैक कलर है और बैकग्राउंड वाइट। तो यहाँ पे देखें ये इसमें स्टाइल, ये वही जिस तरह हम एट्रीब्यूट लिखते हैं, एट्रीब्यूट का नाम इक्वल और कोटेशन के अंदर एट्रीब्यूट की वैल्यू। तो इसमें हमने ये CSS लिखी हुई है इसमें, तो CSS को आप स्टाइल एट्रीब्यूट के अंदर भी लिख सकते हैं। CSS को और तरीक़ों से भी लिखा जा सकता है, उसका टैग भी है और एक्सटर्नल फाइल के अंदर भी CSS को लिखा जाता है। तो जो सबसे बेसिक इसका CSS है वो आप स्टाइल एट्रीब्यूट के अंदर लिखते हैं। तो कलर रेड किया है तो ये रेड नज़र आ रहा है। तो इसको हम ज़्यादा अभी स्टाइल को नहीं देखते हैं क्योंकि ये CSS में हमने चीज़ें करनी है इंशाल्लाह।
अच्छा, यहाँ पे देखें ये रिकमेंड किया जाता है कि आप पेज की लैंग्वेज यानी पेज के कंटेंट किस लैंग्वेज में है वो आप मेंशन करें। तो वो यहाँ पे आप लैंग के एट्रीब्यूट के साथ करते हैं। लैंग इंग्लिश, EN English के लिए शॉर्ट लिखा हुआ है। अगर उर्दू में अगर हमारे पेज हो तो यहाँ पे UR लिखा हुआ होना चाहिए। तो ये चंद दिन पहले भी मैंने एग्जांपल अपनी साइट पे खोली थी कि ई साइट पे आप वेबसाइट बना सकते हैं, अपनी इंस्टेंट ई कॉमर्स स्टोर बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक उर्दू में शुरू की थी, बल्कि मैं दोनों पेजेस खोल लेता हूँ, ये वाला मेन पेज भी और यहाँ पे यही जो एट्रीब्यूट है इसको हम देखते हैं। कंट्रोल you किया तो यहाँ पे देखें ये HTML language equal to ENUS। तो इसमें यह है कि जो लैंग्वेज का कोड है जैसे कि ये है, इसके साथ आप कंट्री भी मेंशन कर सकते हैं कि कौन सी कंट्री की। तो ये इंग्लिश जो है वो US की यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप US की जगह UK की कर रहे हैं तो यहाँ पे EN-UK लिख सकते थे। तो अगर मैं अब इस पे आके उर्दू में शुरू की थी, खैर पूरी मैंने इसमें तब्दील नहीं की थी, सिर्फ चंद चीज़ें उर्दू में लिखी थी। तो आप ये प्रोडक्ट्स के नाम भी उर्दू में लिख सकते हैं। तो इसको कंट्रोल you करता हूँ, लेकिन क्योंकि जब इसको हम बना रहे थे उसका हमने मेंशन किया था कि ये उर्दू ज़ुबान में पेज है, तो ऑटोमेटिकली फिर ये lang is equal to UR आ गया था। और अगर आप इसमें कंट्री मेंशन करना चाहते हैं कि ये उर्दू पाकिस्तान वाली है तो यहाँ पे -PK लिख देंगे, कंट्री कोड। तो ये रिकमेंड कर रहे हैं कि ये आपको लिखनी चाहिए, जैसे ये US language लिखनी चाहिए और उसमें कंट्री कोड भी मेंशन कर सकते हैं। और कंट्री कोड्स के रेफरेंस यहाँ पे हैं, इस पर एक नज़र मार लेते हैं। ये सारे कोड आ रहे हैं। हिंदी के लिए HI और उर्दू के लिए UR। ये लैंग्वेज कोड्स हैं। और टाइटल के एट्रीब्यूट हम देख चुके हैं, इसका क्या फ़ायदा है।
अच्छा, ये सजेशन है कि लोअर केस में लिखते हैं, लेकिन आप बड़े में भी लिख सकते हैं क्योंकि केस सेंसिटिव नहीं है HTML। और दूसरे जो रिकमेंडेशन है वो ये है कि वैल्यू आप हमेशा कोटेशन के अंदर लिखें। अब यहाँ पे कोटेशन के बगैर लिखी हुई है पर फिर भी चल जाता है, लेकिन बेस्ट प्रैक्टिस यही है कि आप कोटेशन के अंदर लिखें। तो कोटेशन के अंदर लिखने से ये भी फ़ायदा है कि अब यहाँ पे आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं हो रही कि ये एट्रीब्यूट कहाँ से शुरू हो रहा है, कहाँ पे ख़त्म हो रहा है। तो अब ये अगर हम कोटेशन डाल देते हैं यहाँ पे तो ये फिर बिल्कुल क्लियर हमें पता लग रहा है। इसको मैं एक मिनट फिर रन करता हूँ, रीलोड करता हूँ, तो ज़्यादा क्लियर फिर इसी तरह होगा कि आप कोटेशन के अंदर वैल्यूज़ इसकी लिखें। तो दिलीप, आपको आवाज़ आ रही है? हेलो।
जी सर, आ रही है।
अच्छा,
जी आ रही है सर।
सही है, सही है। मैंने ऐसे कि ये सोचा था कि अगर कोई ऑनलाइन होगा तो फिर उससे question answer problem solution session करेंगे, वरना ये है कि मैं ये गो थ्रू खुद ही करता रहूँगा ना, जो इसमें चीज़ें मुझे लगती हैं कि ज़्यादा ज़रूरी हैं तो इसमें इंशाल्लाह मैं फिर वीडियो अपलोड भी कर दूँगा ये जो सेशन है, क्योंकि पहले मैंने कोशिश की है कि लाइव उस पर चलाऊँ, लेकिन उसमें कुछ मसले आ रहे थे, वो सही तरह नहीं चल रहा था। तो अभी फिर यह कि ये जो वीडियो भी बन रही है इसके साथ मैं रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ, तो इसको मैं सेशन को अपलोड फिर कर दूँगा बाद में। अभी जैसे कि कल भी जो रिकॉर्डिंग की थी ना, वो लगभग जी, इसमें मैं ये पेज पूरा एक दफ़ा कर लूँ ना, फिर मैं आपसे बात करता हूँ। ये वैल्यूज़ कोटेशन के अंदर देनी चाहिए एट्रीब्यूट्स की, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन नहीं रहती। और एट्रीब्यूट जी जी बताएं।
अच्छा सर, इसमें मैंने एक बात पूछनी थी। सर इसमें एक मतलब स्टाइल का एट्रीब्यूट है।
बिल्कुल,
सर जो स्टाइल का एट्रीब्यूट होता है उसमें लाइक हम लिखते हैं कि वो एक उसमें यूज हो सकता है, लाइक आपने कलर देना हो, लेकिन अगर हमने दोनों चीजें यूज करनी हो, लाइक उसको कलर भी देना हो, उसका फॉन्ट साइज भी इंक्रीज करना हो, तो वो कैसे होता है?
वो मैं एक मिनट यहाँ पे ये पेज एक दफ़ा मैं पूरा गो थ्रू कर लूँ ना, फिर आपको मैं बताता हूँ।
मतलब
फिर ये कि मुझे होगा कि मैं
अच्छा सर, मैंने किया था लेकिन उसमें मतलब एक वैल्यू हम यूज कर सकते हैं, लाइक कलर दे सकते हैं या फॉन्ट साइज दे सकते हैं, लेकिन दो वैल्यू नहीं हो रही थी।
वो मैं आपको बताता हूँ, वो अभी मैं आपको बताता हूँ।
दो।
अच्छा, इसमें आप जो एट्रीब्यूट की वैल्यूज़ आप देते हैं उसमें डबल कोट भी यूज़ कर सकते हैं और सिंगल कोट भी यूज़ कर सकते हैं।
अच्छा, इसमें एक चीज़ जो मैं थोड़ी सी मिस कर गया था कि जो इमेज के अंदर हम ALT का टैग यूज़ करते हैं, एक तो इसका मकसद ये है कि आपका अगर वो इमेज सर्वर पे मौजूद नहीं है तो वो अल्टरनेटिव टेक्स्ट लिखा हुआ आ जाएगा। इसका एक और फ़ायदा भी है। इसका एक और फ़ायदा ये है कि आपके जो सर्च इंजन है वो आपके पेज को जब क्रॉल करते हैं तो इमेज देख के तो उनको अंदाज़ा नहीं होता कि इसमें क्या चीज़ है, तो ऑल्ट के टैग के साथ उनको पता लग रहा होता है कि इमेज किस चीज़ के रिलेटेड है।
जी जी।
तो ये फिर आपकी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में ये चीज़ मदद देती है।
सही।
अच्छा, जो आप चीज़ कह रही है ना, मैं एक मिनट यहाँ पे अभी स्टाइल का यहाँ पे एट्रीब्यूट शायद इधर इस्तेमाल हुआ है या पीछे,
जी। सर हुआ है इसमें, इसी में हुआ है स्टाइल का।
जी इसी पेज पे ही हुआ है। इसमें देखें ये CSS का स्टाइल है कि उसकी जो प्रॉपर्टीज़ है ना, ये उसके प्रॉपर्टी का नाम, उसकी वैल्यू, फिर सेमी कॉलन, ये एक फुल बन जाता है।
जी सर। जी जी।
तो लेकिन आपने अगर ज़्यादा करना है तो ये कामे के बाद फिर आप लिख सकते हैं।
अच्छा, लाइक इसके बाद फिर कॉमा दे के, लाइक अब इसका सर
नहीं नहीं नहीं, नहीं, ये जो सेमी कॉलन के बाद ना,
सर इसका फॉन्ट, अगर इसका फॉन्ट साइज भी इंक्रीज करना हो।
मैं एक मिनट आपको एक चीज़ बताता हूँ। ये कलर, तो मैं इसको मसलन ग्रीन और फिर सेमी कॉलन, तो ये एक और प्रॉपर्टी हमने ऐड कर दी है।
अच्छा, बैकग्राउंड कलर सही। जी। सही सही।
शायद मैंने कुछ इसमें गलती की है, मैं एक मिनट इसमें देखता हूँ। ठहरे, मैं इसमें देखता हूँ, इसमें शायद मैंने कुछ गलती कर दी है। बैकग्राउंड कलर, पता नहीं मैंने शायद कोई स्पेलिंग शायद गलत लिख दी है।
सर आपने बैकग्राउंड कलर के आगे इक्वल का साइन ही डालना था, आपने वो डालना था। सर बैकग्राउंड कलर चेक करें ना, उसके आगे आपने इक्वल डाला, उधर आपने वो कॉलन डालना था।
जी बिल्कुल यही गलती की है। अब ये क्योंकि हम जो एट्रीब्यूट्स होते हैं उसके साथ वैल्यूज़ हमारा ये कम्बिनेशन होता है, एट्रीब्यूट का नाम, इक्वल साइन और वैल्यूज़, जबकि CSS में कॉलन यूज़ होता है ये, और सेमी कॉलन जो है ये इनमें प्रॉपर्टीज़ के दरमियान वो डिफ्रेंशिएट करने के लिए होता है।
जी। जी। एंड
तो अभी ठीक है, ये हो गया। अभी हमें ज्वाइन किया है तैमूर।
जी।
तैमूर, आपको आवाज़ आ रही है?
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम अस्सलाम। जी सर, आ रही है।
अच्छा, हम ऐसे है कि ये सेशन कर रहे हैं, एक तो हमारा मकसद था कि अगर कोई ऑनलाइन है तो फिर हम उससे ये क्वेश्चन आंसर, प्रॉब्लम सलूशन ये वाला सेशन करते हैं, और दूसरा मैं ये कह रहा था कि अगर कोई ऑनलाइन नहीं है तो फिर मैं खुद ही गो थ्रू करता हूँ जो ये चीज़ें करानी है, वैसे HTML, CSS, JavaScript, PHP, तो उसमें जो मुझे बेस्ट प्रैक्टिसेस चीज़ें पता हैं वो साथ साथ शेयर करता जाऊँ। तो अभी एक और स्टूडेंट हैं अंदलीब, ये भी ऑनलाइन है, इन्होंने भी एक क्वेश्चन पूछा था। तो अंदलीब, आपको सवाल का जवाब मिल गया है, इसमें कोई और सवाल है? जी, मेरी आवाज़ आ रही है अंदलीब?
जी सर।
मैं कह रहा हूँ कि आपने जो सवाल पूछ, अच्छा, और वैसे कोई सवाल पूछना है आपने?
नहीं सर, इसमें नहीं है। जी सर, आ रही है।
कोई सवाल पूछना है आपने, कोई प्रॉब्लम?
नहीं सर, इसमें नहीं है कुछ।
अच्छा, सही है। तो तैमूर, आप बताएं, आपने कोई चीज़,
सर वो पूछना था, इसको बैक करें, वो जहाँ पे उसकी लिस्ट आती है।
जी इस लिस्ट की बात कर रही हैं? हेलो, कौन सी?
सर की आवाज़ कट रही है।
अच्छा, मैं पूछ रहा हूँ कौन सी लिस्ट, कौन सी लिस्ट? अच्छा, शायद कोई आवाज़ का,
सर वो जो HTML W3 school पे खोल ओपन करते हैं तो वहाँ पे वो एट्रीब्यूट सारी उसकी लिस्ट नहीं आती वो वाली।
तो चैप्टर्स ये मैंने खोले हुए हैं ना, तो ये चैप्टर्स आप इसकी नहीं चाहिए, इसकी बात कर रही हैं, चैप्टर्स जो आ रहे हैं।
सर ठहरे, मैं आपको खुद बता दूँ।
मेरी स्क्रीन आपको नज़र आ रही है? स्क्रीन
मेरा तो आपकी स्क्रीन साथ साथ फॉलो कर रही है।
जी।
अच्छा नज़र आ रही है आपको, आवाज़ भी सही आ रही है तैमूर?
सर वो एक जगह पे रुकी हुई है।
मेरे एंड पे ठीक आ रही है।
अच्छा, फिर दिलीप आपके एंड पे कोई शायद मसला होगा। अच्छा, आप ऐसे करें दिलीप, आप मुझे ये जो कमेंट सेक्शन है यहाँ पे आप मुझे बता दें, यहाँ पे लिख के मुझे बता दें उसका लिंक आपके पास तो है ना, आप मुझे यहाँ पे इधर कमेंट सेक्शन में आप मुझे लिंक पेस्ट करें तो मैं फिर
जी सर। अच्छा सर, इसमें ये जो नीचे है सर आपकी आवाज़ कट रही है।
अच्छा, मैं एक मिनट देख रहा हूँ।
ये तो मैंने नहीं देखा क्या कहते
एट्रीब्यूट रेफरेंस, मेरे ख्याल है आप शायद ये
लेके और इंग्लिश में।
इसका आप मेरे ख्याल है पता कर रही हैं, ये एट्रीब्यूट रेफरेंस का। जी।
अच्छा सर, आप बता दें कि इसमें जो नेक्स्ट नीचे हैं इस ट्यूटोरियल में, मतलब इम्पोर्टेंट से कौन से हैं जो जिनको गो थ्रू कर लें।
इसमें ये ना रेफरेंस में तो आपको आने की ज़रूरत नहीं है, अभी रेफरेंस में आने की ज़रूरत नहीं है। अब देखें जिस तरह यही जो चैप्टर है ना, अब यहाँ पे जैसे उन्होंने देखे कुछ खुद ही मेंशन कर दिए हैं। अब यहाँ पे भी इनके ये एट्रीब्यूट का जो चैप्टर है ना HTML का, अब देखें यहाँ पे जो href है ये एंकर टैग का अहम एट्रीब्यूट है, सोर्स इमेज के लिए, इस तरह हाइट विड्थ भी इमेज के लिए, आल्ट का भी।
जी।
तो इस तरह जो आपके पास चैप्टर्स आप करते जाए ना, जो जो आते जा रहे हैं वो आप बस उन पे तवज्जो करें, क्योंकि रेफरेंस में तो बहुत ज़्यादा चीज़ें लिखी हुई हैं, ये सारी इस्तेमाल हम नहीं करते, मतलब किसी की ज़रूरत पड़ जाती है तो फिर हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे अब देखें ये आल्ट का है एट्रीब्यूट है, ये इमेज के लिए भी यूज़ होता है, इनपुट और इसके लिए भी लिखा हुआ है। अब लेकिन मेरे जहन में नहीं है कि इन बाकियों के लिए किस मकसद के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन इमेज का तो कंफर्म पता है। ऑटो कंप्लीट जो है ये इसमें इनपुट में इस्तेमाल किया है। ऑटो फोकस का मैंने ये एट्रीब्यूट इस्तेमाल किया, यानी ऐसे इनमें से कुछ कुछ एट्रीब्यूट्स मैंने खुद इस्तेमाल किए हुए हैं, सारे सारे इस्तेमाल नहीं किए हुए। तो ये अभी आपको सारे मेमोराइज़ करने की या पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये रेफरेंस है। रेफरेंस तब काम आता है जब आपको आगे जाके चीज़ों में श्योरिटी नहीं होती कि ये चीज़ है या नहीं है, तो फिर आप रेफरेंस में आके देख लेते हैं ये एट्रीब्यूट एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं। जैसे ऑटो प्ले का आप किसी जगह पे एट्रीब्यूट के बारे में आता है जी, कोई एट्रीब्यूट जो इस्तेमाल इसका कुछ है, आपको श्योर नहीं है कि ये क्या चीज़ है, फिर आप इधर रेफरेंस में आएँ और ये ऑटो प्ले के इधर क्लिक करेंगे तो ये इसका पेज खोल देगा, तो आपको क्लियर हो जाएगी चीज़ कि ये क्या करता है। सही है।
अच्छा तैमूर,
जी चाचू।
आपने भी कोई सवाल पूछना है या वैसे?
नहीं, कोई खास सवाल तो नहीं पूछना, मैं तो वैसे ज्वाइन करके देखना चाह रहा था कि किस तरह का है, और ऑब्वियसली कहना मुझे भी साथ साथ इंफॉर्मेशन तो मिलती रहती है ना, तो सोचा वो ये इंफॉर्मेटिव होगा तो।
जी जी ठीक है। वो हमारा इसमें जी इसमें मकसद तो यही था कि क्वेश्चन आंसर सलूशन, मतलब प्रॉब्लम्स अक्सर ये होता है ना, नए लोग ख़ास तौर पे जो इसमें आते हैं ना तो प्रॉब्लम्स आते हैं, बंदा स्टक हो जाता है।
जी जी।
और फिर ये होता है कि अगर आपको कोई रहनुमाई नहीं मिल रही तो आप फिर छोड़ ही देते हैं उस चीज़ को। तो मेरा मेन मकसद यही था कि जो नए लोग इसमें फील्ड में आना चाहते हैं, चीज़ें करना चाहते हैं, तो वो जिधर स्टक होते हैं वहाँ पे मैं उनकी मदद करूँ। तो इसके लिए मेरे पास तो जो एक पैटर्न जो मेरे ज़हन में था वो तो ये था कि मैं कहूँ कि आप ये W3 school पे HTML, CSS, JavaScript, PHP के ये चैप्टर्स पढ़ें और जो इश्यूज़ आएँ तो वो फिर हम डिस्कस करते रहें। उसमें ये होगा कि मेरा भी टाइम बचेगा और
ठीक है,
फिर ये है कि जी जी बिल्कुल, मकसद यही था कि जब हमारा सेशन स्टार्ट हो तो उसमें प्रॉब्लम्स स्टूडेंट्स बताएं और मुझे जो सोल्यूशन पता है वो मैं बताऊं, या अगर मुझे नहीं पता तो हम मिल के सर्च करें।
तो काफ़ी इंफॉर्मेटिव डिस्कशन हो जाएगी ना कि ऑब्वियसली पहले दोनों साइडों से इनपुट आ रही होगी।
तो सेशन का मकसद इस तरह था।
सही है।
लेकिन यह है कि कभी कभी ये होता है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो उनको प्रॉब्लम्स ही नहीं होते, तो फिर ये है कि हम उनके लिए प्रॉब्लम्स बनाते हैं कि उनको ख़ुद क्वेश्चंस करके पूछ लेते हैं, उससे डबल चेक हो जाता है।
ठीक है।
और कभी कभी ये होता है कि वो भी चीज़ नहीं होती, तो फिर मैंने सोचा था।
अच्छा सर बात सुनिए।
जी
सर ये जो नीचे HTML APIs है इनको भी करना है?
ये किस जगह पे है?
सर HTML में जाए ना वो वाला उसमें
जी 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 सही है जी, मुझे नज़र आ गया। अच्छा, इसमें यह है कि इनको गो थ्रू करें, इनको बहुत डीपली डीपली करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसको गो थ्रू करें।
एक मिनट। जी सर। सही सही।
अच्छा, अभी ये कि मैं ये इस सेशन अभी रोकता हूँ क्योंकि मैं नमाज के लिए जाता हूँ।
चलो सर। तो सर फिर आप वो HTML और CSS के बाद फिर
मैं अभी फिर इस सेशन को फिर शुरू करता हूँ। अभी मैं ये क्लोज़ कर रहा हूँ, सही है? मैं थोड़ी देर के बाद फिर ऑनलाइन होता हूँ। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।
चलें ठीक है सर।
अल्लाह हाफिज़। तैमूर ठीक है, मैं फिर दोबारा होता हूँ ऑनलाइन।
चलें
चलो सही, ठीक है,
ओके, अल्लाह
ठीक है सर।
अल्लाह हाफ़िज़।
हाफिज़।